Hello friends, welcome back. स्वागत है आपका हमारे Ancient History of India या भारत के प्राचीन इतिहास के लेक्चर नंबर 12 में, लेक्चर नंबर 12 में। दोस्तों, लेक्चर नंबर 11, लेक्चर नंबर 11 जहां पर हमारा खत्म हुआ, जिसमें हमने एक्चुअली बात करी कि जो 2000 के आसपास हड़प्पन सिविलाइजेशन का डिक्लाइन हुआ और जो पहला किंगडम या एम्पायर बिल्डिंग या नेशन का प्रोसेस हमको स्टार्ट देखने को मिला रफली 600 बीसी, इन रफली 1400 ईयर्स के बीच में क्या हुआ। इसका पहला पार्ट हमने कवर किया अपने लेक्चर नंबर 11, जिसमें बेसिकली हमने कवर किया कि क्या आर्यन इन्वेजन थ्योरी रही, किस वजह से अब वो रफली डिस्कार्डेड हो चुकी है, क्या एलिमेंट्स रहे हमारे वैदिक पीरियड के, किस तरीके से हम उसको ब्रेक कर सकते हैं अर्ली वैदिक पीरियड और लेटर वैदिक पीरियड। सो दोस्तों, वो एक कल्चरल एलिमेंट रहा। ये जो ट्रांजिशन पीरियड रहा या जिसको आप कल्चरल ट्रांजिशन कह सकते हैं, फ्रॉम रफली 2000 बीसी टू रफली 600 BCE. लेकिन आर्यन इन्वेजन थ्योरी वैदिक पीरियड के अलावा और भी कुछ इंटरेस्टिंग एलिमेंट्स थे जिनको अगर हम कवर नहीं करेंगे तो ये जो ट्रांजिशन पीरियड है 2000 से 600 बीसी का, इसका डिस्कशन कंप्लीट नहीं हो पाएगा दोस्तों। और आज के लेक्चर के बाद जब हमारा लेक्चर नंबर 13 बेसिकली लॉन्च होगा तो लेक्चर नंबर 13 से हम शुरुआत करेंगे भारत के पहले प्रॉपर किंगडम की। हम बात करेंगे वो 16 जो महाजनपद हुआ करते थे, गनाज हुआ करते थे, मौर्यन एम्पायर हुआ करता था, Jainism, Buddhism, etcetera etcetera etcetera. So अभी तक का जो प्रोसेस रहा Ancient History के लेक्चर्स का, वो बेसिकली अब हमें ऑलमोस्ट ले आया है उस स्टेज पर जब हम बात करना शुरू कर दें रफली 600 BCE के आसपास, क्योंकि वहां से हमें लिटरेचर के थ्रू, आर्किटेक्चर के थ्रू, स्क्रिप्ट्स के थ्रू, रिलीजियस टेक्स्ट के थ्रू, इंस्क्रिप्शंस के थ्रू बहुत सारे सोर्सेज ऑफ Ancient History मिलते हैं जो कि कहीं ज्यादा रिलायबल, जिनको आप कह सकते हैं अभी तक की हिस्ट्री के बारे में हमने आपको जो बताया है उनके सोर्सेज के मुकाबले दोस्तों। तो चलिए let's begin with lecture number 12, cultural transitions part 2, which covers रफली 2000 BC to 600 BC। दोस्तों, कई सारे एलिमेंट्स, आज के लेक्चर का जो स्ट्रक्चर रहेगा इसमें हम ज्योग्राफिकली कवर करने की कोशिश करेंगे कि जो हमारे एलिमेंट्स रहे, चाहे वो आर्यन इन्वेजन थ्योरी हो, अर्ली वैदिक पीरियड हो, लेटर वैदिक पीरियड हो, बहुत डिटेल में हमने सारे एलिमेंट्स कवर करने की कोशिश की लेक्चर नंबर 11। लेकिन इनके अलावा फॉर एग्जाम्पल, अगर हम बात कर लें हमारे नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ की, तो यहां पर हमें उन एलिमेंट्स के साथ साथ या उन एलिमेंट्स के आगे पीछे या साइमल्टेनियसली या इन कंजंक्शन या इन पैरेलल हमको नियोलिथिक, चालकोलिथिक और चालकोलिथिक कल्चर्स के एलिमेंट्स भी दिखाई पड़ते हैं। दोस्तों, आज के लेक्चर को आप चाहें कई सारी text book, Upinder Singh one of the best sources of ancient history out there, R S Sharma से भी पढ़ सकते हैं। और आज के लेक्चर को हम थोड़ा कोशिश करेंगे कि एक समरी तरीके से इसको खत्म करें ताकि हम अपने लेक्चर नंबर 13 की तरफ तेजी से बढ़ सकें। दोस्तों, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं कि जो नियोलिथिक, चालकोलिथिक और चालकोलिथिक कल्चर्स थे कहां पर, नॉर्थ वेस्ट एंड नॉर्थ में। जैसे नॉर्थ वेस्ट में हमने देखा कि जो मैच्योर हड़प्पन कल्चर्स थे उनके बाद लास्ट में क्या आया, लेट हड़प्पन फेज। और लेट हड़प्पन फेज अगर आप नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ का देखें तो ये रिप्रेजेंट करता है जुकार कल्चर, पर्टिकुलरली सिंध में। उसके अलावा सिमेट्री एच कल्चर जिसको कहा जाता है पंजाब में। चाहे आप जुकार कल्चर की बात कर लें सिंध में, चाहे आप सिमेट्री एच कल्चर की बात कर लें पंजाब में, दोनों ही बेसिकली कल्चर्स में जो कंटिन्यूटी है लेट हड़प्पन पीरियड से और साथ ही साथ जो नए एलिमेंट्स आना शुरू हो गए हैं, दोनों में क्लियरली रिफ्लेक्शन दिखाई देता है दोस्तों। इसके अलावा जो हड़प्पन था, अर्बनाइजेशन के लिए जाना जाता था, जो सिविलाइजेशन लेटर हड़प्पन फेज में अर्बनाइजेशन काफी डिक्लाइन पे देखा गया। तो इस वजह से ये जो सिमेट्री एच कल्चर है पंजाब का, चाहे जुकार कल्चर है सिंध का, दोनों में ही जो अर्बन फीचर्स हैं अब वो बहुत तेजी के साथ डिसअपियर होते हुए दिखाई देते हैं। जो जुकार कल्चर है इसके एक्सकेवेशंस किए गए हैं, जुकार, चानीदारो एंड अमरी। इसकी जो डिस्टिंक्टिव पॉटरी है वो है बफवेयर, उसके ऊपर रेड और क्रीम स्लिप है। उसके अलावा इसमें पेंटिंग्स हैं ब्लैक बेसिकली कलर में, जो हमको कंटिन्यूटी दिखाती है जो हमारी मैच्योर हड़प्पन ट्रेडिशंस या कल्चर बेसिकली रहा है। चेंजेस क्या है? चेंजेस आए कि जो क्यूबिकल स्टोन वेट्स और फीमेल फिगरीन्स थी हड़प्पन टाइप की, अब वो बहुत कम हो गई। इसके अलावा जो हड़प्पन सील्स थी टिपिकल टाइप की, एमुलेट्स की तरह भी उनको यूज किया जाता था, ट्रेडिंग में यूज किया जाता था, हो सकता है कुछ रिलीजियस सिग्निफिकेंस भी उनका रहा हो, अब उनको रिप्लेस कौन करने लग गया? Circular stamp seals. इसके अलावा जो राइटिंग थी अब वो सिर्फ पोस्ट शर्ट्स में ही बेसिकली कंफाइंड हो गई। जो सिमेट्री एज कल्चर है ये रिप्रेजेंट किया जाता है हड़प्पा की दूसरी साइट्स में भी। यहां पर जो लोअर सिमेट्री एज कल्चर है, यहां पे जो ग्रेव्स हैं वो एक्सटेंडेड बरियल्स को रिप्रेजेंट करती हैं। जो पॉटरी हैं, जो पुराने लेवल्स हैं, लेट हड़प्पन कल्चर है, उसकी कंटिन्यूटी उसकी फॉर्म्स और डिजाइन से काफी मैचिंग करती हुई दिखाई देती हैं। अगर हम अपर लेवल्स में चले जाएं तो हमें अर्न बरियल्स, उसमें डिसआर्टिकुलेटेड बोन्स, मतलब ऐसी बोन्स जो सिस्टमैटिक तरीके से अरेंज ना हो या डिसफिगर बेसिकली हो गई हो, क्योंकि इतने हजारों साल पहले की हिस्ट्री है दोस्तों।
कई सारे जो मैच्योर हड़प्पन सेटलमेंट्स रहे अब वो अबेंडन दिखाई देने लगे। साथ ही साथ जो लेट हड़प्पन सेटलमेंट्स हैं वो अब नई लोकेशंस में डिस्प्लेस होकर स्टैब्लिश होते हुए दिखाई देने लगे। इसके अलावा इंडस्ट्रियल साइट्स हों, अर्बन सेंटर्स हों, वो हमें अब रैपिडली डिक्लाइन करती हुई दिखाई दी। लेकिन साथ ही साथ कई सारी मल्टी फंक्शनल साइट्स जिनमें हैबिटेशन है और क्राफ्ट प्रोडक्शन दोनों एक साथ किया जाता था, उसमें कई नई साइट्स में हमको इंक्रीज दिखाई देने लग गया। जो शॉर्ट ड्यूरेशन कैंप साइट्स थी, मतलब थोड़े दिन के लिए, कुछ सालों के लिए, कुछ डिकेड्स के लिए जहां पे सेटलमेंट हुआ करते थे, उनमें तेजी से हमको ग्रोथ दिखाई देने लगा। और ऐसा लगता है इसका एक बड़ा रीजन हो सकता है कि नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ में इस तरह की हमको क्यों फिनोमिनन दिखाई दी, क्योंकि जो हाकरा रिवर है अब वो फाइनली, या गगर हाकरा बेसिकली जो पूरा एरिया है, रिवर सरस्वती वाला जो पूरा एरिया है, शायद हो सकता है पेशावर, चित्राल एटसेट्रा के आसपास जो कि हिंदू कुश माउंटेन्स के नजदीक है, वहां पर अब ड्राई होने लग गया हो दोस्तों। इसके अलावा हमको यहां पर गंधारा ग्रेव कल्चर भी दिखाई देता है। और गंधारा ग्रेव कल्चर की अगर आप कार्बन 14 या C14 डेटिंग करवाएं तो कब से कब तक दिखाई देता है? रफली 1710 टू रफली 200 बीसी। कई सारी साइट्स हैं इसमें, जैसे लियोबनार, अलीग्रमा, बिरकोट गुंडाई, खिरारी, तिमरागढ़, लाल बटाई, कलेकोडेरी, बलामबट एंड जरीफ करुणा। अगर आप देखें पिट्स पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो यहां पर हमको ऑब्लोंग पिट्स, उसके अलावा कई जगह स्टोन लाइन वॉल्स और वो हाउसेस के अंदर या हाउसेस के आसपास हमको दिखाई देते हैं दोस्तों। अच्छा, ये जो हम बात कर रहे हैं Neolithic, Chalcolithic and Chalcolithic cultures, और किस एरिया में बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ की। तो यहां पर कितने टाइप के बरियल्स अब हमको दिखाई देते हैं? ये जो कल्चरल ट्रांजिशन फेज रहा हमारा 2000 BC to 600 BC, इसमें हमको flex burials, post cremation burials, उसके अलावा अर्न और फ्रैक्शनल बरियल्स भी दिखाई देते हैं। इसके अलावा सिंगल और मल्टीपल बरियल्स भी हमको यहां पे रेगुलरली दिखाई देते हैं दोस्तों। कॉपर आर्टिफैक्ट्स की आप बात कर लें, कंटिन्यूटी दिखाई देती है हमको लेट हड़प्पन कल्चर से। इसके अलावा जो पॉटरी है वो फाइन व्हील मेड पॉटरी, इसके अलावा बहुत सारे डिफरेंट शेप्स, चाहे चेल्सिस हैं चाहे कप ऑन पेडेस्टल हैं, ये भी दिखाई देते हैं। एक इंटरेस्टिंग फीचर अगर आप बात कर लें इस ट्रांजिशन की नॉर्थ वेस्ट एंड नॉर्थ में, तो बहुत सारी जो हमारी पॉटरी है उसकी सिमिलैरिटी हमको जो सेंट्रल एशिया में हमको पॉटरी मिली है उससे भी दिखाई देती है। कश्मीर की अगर हम बात कर लें तो साइट्स जैसे बुर्जोम, गुफराखाल, जो कि नियोलिथिक फेज में हमने बहुत डिटेल में डिस्कशन किया था जिसका, वो उसके बाद वहां पर हमको मेगालिथिक फेज दिखाई देता है। और आगे आने वाले कुछ मिनटों में हम आपसे डिटेल में बात करेंगे मेगालिथिक फेज क्या होता है, उसके बाद आयरन बेसिकली कैसे इन्वेंट करता है इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, क्या उसके रिपरकशंस हो सकते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा।
तब तक एक शॉर्ट डिस्कशन और हो जाए। अच्छा, Megaliths होते क्या हैं? जब बात हो गई मेगालिथिक फेज कि कश्मीर में बेसिकली बुर्जोम और गुफरा खाल में नियोलिथिक के बाद डायरेक्ट हमको मेगालिथिक फेज मिलता है, तो मेगालिथिक है क्या? अगर शॉर्ट में मैं आपसे कहूं तो मेगालिथिक मॉन्यूमेंट्स या मेगालिथिक फेज या मेगालिथिक साइट्स एक्चुअली ऐसे मॉन्यूमेंट्स हैं जो कंस्ट्रक्टेड होती है बहुत लार्ज रफली dress slabs of stone. बड़े बड़े पत्थरों को अगर आप एक स्ट्रक्चर देने की कोशिश करेंगे, हो सकता है राउंड हो, ऊपर से कवर्ड हो या स्क्वायर हो या अलग शेप हो, बड़े बड़े लार्ज रफली ड्रेस्ड स्लैब्स ऑफ स्टोन्स की ऐसी साइट्स को कहा गया है मेगालिथ। मेगा मतलब बड़ा, लिथ्स मींस बेसिकली स्टोन आप कह सकते हैं। बुर्जुआम की आप बात कर लें तो बुर्जुआम में massive menhirs, single tall stone, उसके अलावा हमको एक मेगालिथ स्टोन सर्कल भी बुर्जुआम में दिखाई देता है। अगर हम बात कर लें पॉटरी की, क्योंकि pottery is a very important element of any culture, तो बुर्जुआम में हमको दिखाई देता है ग्रे और ब्लैक बर्निश्ड वेयर। उसके अलावा हमको कोर्स रेड वेयर भी दिखाई देता है। बुर्जुआम में हमको बोन्स एंड स्टोन टूल्स दिखाई देते हैं जो पहले से नियोलिथिक फेज से कंटिन्यू करते हुए चले आ रहे थे, लेकिन अब उनकी फ्रीक्वेंसी हमको कम दिखाई देने लगी है दोस्तों। इसके अलावा बहुत सारी फिनिश्ड अनफिनिश्ड रिंग स्टोन्स भी हमको दिखाई देते हैं। इसके अलावा copper points, wooden beads, pestles, spindle whorls, fine awl, miniature pot, ये भी हमको दिखाई देते हैं नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ ऑफ इंडियन सबकॉन्टिनेंट में। इसके अलावा बोन टूल्स बड़े या घटे घट गए। इसके अलावा नए इनोवेशंस जैसे कि टूल्स के हैंडल्स, इसके अलावा शीप और गोट के मैरो सॉकेट्स, ये अब हमको दिखाई देने लगते हैं इस कल्चरल ट्रांजिशन फेज में। जो ग्रेन्स थे ये क्लियरली दिखाई देते हैं कि जो नियोलिथिक पीरियड के पहले से चले आ रहे थे अब भी उनकी कंटिन्यूटी बनी है। राइस और मिलेट जब पीरियड टू बेसिकली खत्म होने होता है तो हमको दिखाई देने लग जाता है। इसके अलावा हंटिंग ऐसा लगता है कि अब हमको डिक्लाइन पे दिखाई देता है, क्योंकि क्लियरली सिर्फ वाइल्ड एनिमल बोन्स हमको अब दिखाई देती हैं और वो भी सिर्फ आईबैक्स की। इसके अलावा आयरन, अभी तक हम बात कर रहे थे ब्रॉन्ज की, क्योंकि Harappan culture is suppose to be a bronze culture. हमने बात की कॉपर की, लेकिन अब हम आयरन का एडवेंट देखते हैं इंडियन सबकॉन्टिनेंट में। इनफैक्ट लेक्चर नंबर 11 जब हमने बात की लेटर वैदिक पीरियड की, अर्ली वैदिक पीरियड नहीं, लेटर वैदिक पीरियड में आयास ऐसा लगता है कि आयरन को ही रेफर कर रहा होगा, तो हमको आयरन जहां मेगालिथिक गुफराखाल बेसिकली है बुर्जोम साइट में, वहां भी आयरन दिखाई देता है। अगर हम लद्दाख में कियारी साइट की देख लें तो वहां पे हमें हैंडमेड पॉटरी, जो हमें बुर्जुआ में मिलती है सिमिलर टाइप की बेसिकली दिखाई देती है। इसके अलावा हर्ब्स हमको दिखाई देती हैं और स्टोन आर्टिफैक्ट्स जैसे कि सैडल क्वर्न्स हों, पेस्टल्स हों, बर्निशर्स हों, इसके अलावा जो डोमेस्टिकेटेड कैटल हैं, शीप हैं, गोट्स हैं, इनकी बोन्स भी हमको लगातार दिखाई देती हैं। और इनकी रफली अगर आप कियारी साइट को डेट करेंगे कार्बन 14 के हिसाब से तो इसकी डेट है रफली प्लस माइनस 1000 बीसी के आसपास दोस्तों। तो ये हमारा डिस्कशन हुआ कि कल्चरल ट्रांजिशन के एलिमेंट्स खासतौर से नियोलिथिक, चालकोलिथिक और चालकोलिथिक नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ ऑफ इंडिया में हमको किस तरह के रेमिनेंट्स दिखाई देते हैं। अब जब कवर हो गया हमारा नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ, अब थोड़ा सा आगे मूव किया जाए इंडो गैंगेटिक डिवाइड की तरफ, अपर गंगे वैली की तरफ और दोआब। दोआब क्या होता है? दो रिवर्स के बीच का जो एरिया होता है उसको दोआब कहा जाता है। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले लेट हड़प्पन फेज, इस एरिया में मतलब Indo Gangetic divide, upper Gange valley और दोआब में जो टोटल लेट हड़प्पन साइट्स हैं वो रफली अभी तक 563 आइडेंटिफाई की जा चुकी हैं between river Yamuna and river Sutlej. ज्यादातर जो सेटलमेंट्स हैं ये छोटे हैं, स्मॉल है, मतलब 5 हेक्टेयर या उससे भी बेसिकली छोटे। इसके अलावा हमको इन साइट्स में mud floor, post holes, mud brick structure, storage pits, kilns, fire altars हमको दिखाई देते हैं। संगोल लुधियाना डिस्ट्रिक्ट है जो पंजाब का। इसके अलावा जो लेट हड़प्पन सेटलमेंट है दधेरी में, उसमें हमको मड हाउसेज जो कि मड प्लेटफॉर्म पे बिल्ट हैं वो भी क्लियरली दिखाई देते हैं दोस्तों। जो आर्टिफैक्ट्स हैं उसमें हमको कॉपर, टेराकोटा ऑब्जेक्ट्स, इसके अलावा कैर्निल, लेपिस लजूली, ये भी अब हमको दिखाई देना शुरू हो गए। बनवाली साइट की आप बात करें हरियाणा में, तो यहां पर भी हमको मड हाउसेस के एविडेंस, आर्टिफैक्ट्स की बहुत रिच बेसिकली रेंज, जिसमें आप ऑर्नामेंट्स की बात कर लें, बीड्स की बात कर लें, सेमी प्रेशियस स्टोन्स की बात कर लें, इसके अलावा कॉपर, क्ले, टेराकोटा के बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स भी हमको दिखाई देते हैं। जो चालकोलिथिक कल्चरल सीक्वेंस है कहां पर? दोआब रीजन में, उसमें लेट हड़प्पन फेज भी इंक्लूडेड है और उसका एक बहुत पिक्यूलियर स्टाइल है जिसको कहा जाता है OCP culture. और OCP culture का मतलब है ओकर कलर्ड पॉटरी कल्चर। और ऐसा क्यों कहा जाता होगा कि जैसे ही आप इसको हाथ लगाएंगे तो आपका हैंड रेड हो जाएगा, जैसे लाल मिट्टी जिसको कहा जाता है, गेरुआ भी या गेरू भी कई लोग इसको बेसिकली कहते हैं। इसके अलावा हमको copper hoards, black red ware BRW phase भी कहा जाता है। दोआब रीजन में रफली 70 लेट हड़प्पन साइट्स मिलती हैं और ज्यादातर ये लेट हड़प्पन साइट्स हैं ये हमको जो यमुना के ट्रिब्यूटरीज हैं, चाहे रिवर हिंडन हो, कृष्णी हो, कथनाला हो, मस्कारा हो, इनके आसपास ही दिखाई देती हैं। ज्यादातर सेटलमेंट्स छोटे हैं, रफली 200 बाय 200 मीटर्स। इसके अलावा जो एवरेज डिस्टेंस है सेटलमेंट्स के बीच में वो 8 टू 12 किलोमीटर्स हैं। दोआब रीजन में हमको लेट हड़प्पन साइट्स का बहुत ज्यादा एविडेंस नहीं मिलता, लेकिन जो मिलता है उससे ऐसा लगता है कि जो हाउसेस थे वो वेटल और दोआब के बेसिकली बने हुए थे। इसके अलावा जो स्टोरेज बिन्स थे ये भी हमको कई रेक्टेंगुलर मड हाउसेस में देखने को मिले हैं। आलमगीरपुर की अगर हम बात देख लें तो एक बड़ा इंटरेस्टिंग फीचर मिला है, वहां पर 5 राउंड फर्नेसेस मिली हैं, उसके अलावा कुछ और स्ट्रक्चर्स देखने को मिले हैं। तो ऐसा लगता है कि जो बर्न ब्रिक्स प्रोड्यूस की जाती होंगी, शायद ये जो फर्नेसेस हैं राउंड फर्नेसेस, इन्हीं का उसमें यूज किया जाता होगा। तो अभी हमने एक वर्ड मेंशन किया OCP पॉटरी या ochre coloured pottery culture. Actually है क्या, थोड़ा सा डिटेल में डिस्कशन हो जाए। जो OCP कल्चर हमको मिला, जो कि कल्चरल ट्रांजिशन किस एरिया में, Indo Gangetic divide, upper Gange valley and Doab region में। ये रफली 1950-51 के आसपास इसकी डिस्कवरी हुई। और कहां डिस्कवरी हुई? Western Uttar Pradesh, western UP. Bisauli एक एरिया है जो कि बदायूं डिस्ट्रिक्ट में है और राजपुर जो कि बिजनौर डिस्ट्रिक्ट में है। OCP जो कल्चर है, OCP जो पॉटरी है, ये इल फायर्ड होती है, मतलब बहुत ज्यादा इसको पकाया नहीं जाता, व्हील मेड है और मीडियम टू फाइन फैब्रिक। इसके अलावा इसके ऊपर एक थिक रेड स्लिप भी दिखाई देती है। कई बार इसको डेकोरेट किया जाता है किससे? ब्लैक बैंड से। कुछ पोस्टर्स, उसके बाद इंसाइज डिजाइंस या पोस्ट फायरिंग ग्राफिटी। अगर आप उसमें कुछ ग्राफिटी बेसिकली बना लेंगे, जब आपने इसको एक बार फायर कर लिया या इसको बर्न कर लिया, वो भी हमको OCP पॉटरी में दिखाई देती हैं। अच्छा, इसको जैसा हमने कहा कि इसको ओकर कलर्ड पॉटरी क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसको अगर आप रब करेंगे, टच करेंगे तो आपके फिंगर्स में, जैसे आप गेरू को टच करेंगे तो लाल हो जाएंगी उंगलियां। बहुत सारे लोग इसको घर को लीपने, पोतने, पेंटिंग करने के लिए आज भी हमारे गांव में यूज करते हैं, क्योंकि इजीली अवेलेबल हो जाती है। तो जो OCP है, क्योंकि ये हमारे फिंगर्स को बेसिकली ओकर कलर देती हैं, इसके अलावा ये हमको वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड मिलती हैं दोआब रीजन में, और इसका मेन कॉन्सेंट्रेशन है क्योंकि वेस्टर्न यूपी में बेसिकली मिली बिजनौर और बदायूं डिस्ट्रिक्ट में, तो सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, बुलंदशहर और कई सारे बेसिकली और डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो उत्तर प्रदेश के, वहां पे हमको क्लियरली OCP पॉटरी या OCP कल्चर दिखाई देता है। जो OCP है ये हमको दो स्ट्रेटिग्राफिक कॉन्टेक्स्ट में दिखाई देता है, जैसे हस्तिनापुर, अचिंतारा और झिंझना। OCP लेवल जैसे ही खत्म होता है उसके बाद एक ब्रेक मिलता है, और ब्रेक के बाद हमको जो नेक्स्ट लेवल है वो मिलता है पीजीडब्ल्यू, और पीजीडब्ल्यू है पेंटेड ग्रे ware. Similarly जो दूसरा स्ट्रेटिग्राफिक कॉन्टेक्स्ट है, आप अतरंजी खेरा की बात कर लें, आप नोह की बात कर लें, तो जो OCP लेवल है उसके बाद पीजीडब्ल्यू मिलने से पहले बिना ब्रेक के आपको सबसे पहले मिलता है बीआरडब्ल्यू, मतलब ब्लैक एंड रेड वेयर, और उसके बाद बेसिकली आपको मिलता है पीजीडब्ल्यू लेवल, मतलब कि पेंटेड ग्रे वेयर। कई सारी साइट, चाहे आप बरगांव की देख लें, आप अंबाखेरी की देख लें, तो ओवरलैप आपको दिखाई देता है बहुत क्लियरली। किस चीज के बीच में? Late Harappan and OCP phase. तो कई स्कॉलर्स का यह मानना है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि जो OCP टाइप की पॉटरी है जिसमें लेट हड़प्पन जो पॉटरी है उसके कई सिमिलैरिटीज, कंटिन्यूटी एलिमेंट्स दिखते हैं, तो जो लेट हड़प्पन पॉटरी रही हो उसी का एक डीजनरेटेड या डिग्रेडेड या थोड़ा सा बेसिकली वेरिड या वेरिएशन आप कह सकते हैं लेट हड़प्पन पॉटरी को ही ये रिप्रेजेंट करता हो। लेकिन कई लोगों का यह कहना है कि लेट हड़प्पन जो पॉटरी है उसके कुछ एलिमेंट्स OCP कल्चर में दिखाई दे सकते हैं, लेकिन कंटिन्यूटी तो एक हिस्टोरिकल प्रोग्रेशन का नेचुरल प्रोसेस है। इसका यह मतलब नहीं कि ये उसी का एक डीजनरेटेड फॉर्म हो। इनफैक्ट कई लोगों का कहना है कि एक इंडिपेंडेंट सिरामिक ट्रेडिशन रहा जिसमें जो हड़प्पन पॉटरी ट्रेडिशन रहा उसका कुछ इन्फ्लुएंस तो रहा, लेकिन उसका सिर्फ इसको एक वेरिएशन या फॉर्म कह देना शायद फेयर नहीं होगा। दो ब्रॉड कैटेगरीज OCP की आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। एक वेस्टर्न जोन जिसको साइट्स जैसे कि जोधपुर, सिसवाल, मीठाथाल, बारा, अंबाखेरी, बरगांव रिप्रेजेंट करता है, जो कि हमें हड़प्पन ट्रेडिशन की जो पॉटरी थी उसके साथ जो लिंकेजेस थे, कंटिन्यूटी थी, उसको क्लियरली डेमोन्स्ट्रेट करता है। लेकिन वहीं आप ईस्टर्न जोन की तरफ आ जाएं, जैसे कि कैसी साइट्स, लाल किला, अतरंजी खेरा, सई पाई, यहां पे OCP कल्चर का जो लिंकेज लेट हड़प्पन साइट के साथ कई लोग स्टैब्लिश करने की कोशिश करते हैं, वो लिंक नहीं दिखाई देता है। मतलब OCP फेज का जो वेस्टर्न जोन है उसमें वो लिंकेज दिखाई देता है, ईस्टर्न जोन है उसमें वो लिंकेज नहीं दिखाई देता है। तो एक तो इंपॉर्टेंट एलिमेंट निकल गया OCP कल्चर या the ochre coloured pottery culture. ये एक स्पेसिफाइड डिफरेंट टाइप का सिरामिक ट्रेडिशन हमको देखने को मिलता है। ये जो कल्चरल ट्रेडिशन रहा between 2000 BC to 600 BC in the area of Indo Gangetic divide, upper Gange valley and Doab. Second जो पिक्यूलर फीचर हमको इस कल्चरल ट्रांजिशन का दिखाई देता है इसी सेम एरिया में, किस सेम एरिया में? Indo Gangetic divide, upper Gange valley और दोआब, इसमें मिलता है कॉपर होर्ड्स। अच्छा, होर्ड से आप क्या समझते हैं? एक बहुत बड़ा जखीरा, भंडार, और कॉपर, ऑफ कोर्स कॉपर। तो 1822 में जब कॉपर हार्पून बेसिकली डिस्कवर किए गए, जो कानपुर डिस्ट्रिक्ट में बिठूर जगह है, उसके बाद रफली अभी तक 1300 कॉपर ऑब्जेक्ट्स सिमिलर रेंज में हमको मिल चुके हैं इंडिया के कई डिफरेंट पार्ट्स में। और क्योंकि ये एक होर्ड के रूप में मिलते हैं, इकट्ठे होकर मिलते हैं, इसलिए जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं उन्होंने इसको कॉपर होर्ड के तौर पे आइडेंटिफाई किया है। जो कॉपर होर्ड्स हैं अगर आप देखें तो रफली 90 डिफरेंट साइट्स पे हमको मिलते हैं और ये स्ट्रेच करते हैं अपर गंगे वैली से बंगाल से उड़ीसा तक। तो एक बहुत लार्ज एक्सपेंस हमको देखने को मिलता है। इसके अलावा कई सारी डिस्कवरीज मिली हैं हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश और कुछ डिस्कवरीज मिली हैं हमको गुजरात, कर्नाटक, केरला और तमिलनाडु में। लेकिन जो लार्जेस्ट कॉन्सेंट्रेशन है किस चीज का, कॉपर होर्ड्स का, वो है जो उत्तर प्रदेश का या यूपी का दोआब रीजन है दोस्तों। कई सारी जो कॉपर होर्ड डिस्कवरीज हैं ये इंटेंशनली नहीं ढूंढी गई आर्कियोलॉजिस्ट द्वारा या एंथ्रोपोलॉजिस्ट द्वारा या एक्सकेवेशन करने वालों के द्वारा या हिस्टोरियंस द्वारा। ज्यादातर जो डिस्कवरीज हैं कॉपर होर्ड्स की, कि बहुत सारे copper harpoons, copper artefacts, copper objects एक साथ एक जखीरे, भीड़ या होर्ड के रूप में मिले, ये एक्सीडेंटल बेसिकली डिस्कवरीज रही। और इस वजह से ये स्ट्रेटिफाइड, मतलब एक लेयर के बाद दूसरी लेयर के बाद तीसरी लेयर के बाद चौथी लेयर, इस तरीके से नहीं मिली। इस वजह से क्योंकि अलग-अलग डेट के आर्टिफैक्ट्स एक साथ एक लेयर में मिल गए तो इनको डेट कर पाना बड़ा मुश्किल हो गया है। जो होर्ड्स हैं, चाहे आप बिहार का देख लें, चाहे आप वेस्ट बंगाल का देख लें, कई लोगों का यह भी कहना है कि हो सकता है कि हिस्टोरिकल पीरियड को बिलोंग ना करते हों, बाद के पीरियड के कॉपर आर्टिफैक्ट्स हों दोस्तों। तो अभी बात हो गई हमारी, सबसे पहले शुरुआत की हमने कि नॉर्थ वेस्ट और वेस्ट इंडिया में क्या कल्चरल ट्रांजिशन एलिमेंट्स देखने को मिले। अभी हमारा शॉर्ट डिस्कशन हो गया कि जो हमारा इंडो गैंगेटिक डिवाइड है, अपर गैंगे वैली है और दोआब है, उसमें किस तरह का कल्चरल ट्रांजिशन दिखाई पड़ता है। अब हम मूव करते हैं वेस्टर्न इंडिया की तरफ। जो जो अर्ली फेज है Gyaneshwar Jodhpura culture north eastern Rajasthan का, और जिसमें आप स्पेशल रेफरेंस बेसिकली लेंगे जोधपुर एंड ज्ञानेश्वर का। जो अर्ली फेज रहा आहार या बनास कल्चर, क्योंकि बनास रिवर के आसपास हमको मिलता है साउथ ईस्ट राजस्थान का, ये कई साइट्स द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है, जिसमें पर्टिकुलरली तीन साइट्स बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। कौन कौन सी होंगी? पहली आहार, गिलुंड एंड बलाथल, जो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। यहां पे हमको कई सारे आर्टिफैक्ट्स मिलते हैं कॉपर मेटलर्जी के, और उसके बाद अगली कुछ सेंचुरीज के भी आर्टिफैक्ट्स हमको इन साइट्स पे लगातार मिलते हैं दोस्तों। ज्ञानेश्वर जो साइट रही, ये एक मेजर सेंटर रहा कॉपर आर्टिफैक्ट्स मैन्युफैक्चरिंग का। लेकिन पीरियड टू के बाद हमको यहां पर माइक्रोलिथ्स, एनिमल बोन्स, में मेजर डिक्लाइन दिखाई देता है। इसका मतलब जो पहले हंटिंग एक मेन ऑक्यूपेशन हुआ करता होगा, अब ऐसा लगता है कि वो डिक्लाइन पर हमको दिखाई देता है। कॉपर ऑब्जेक्ट्स में हमको वेस्टर्न राजस्थान में क्या मिले होंगे? Rings, bangles, kohl sticks, shells और नाइफ ब्लेड्स। जो कॉपर आइटम्स हैं इसमें हमको रिंग्स, कोल स्टिक्स मिलती हैं। आहार की अगर हम बात कर लें तो ऐसा लगता है यहां पर जो लोग रहते होंगे वो राइस और मिलेट को बेसिकली कंज्यूम करते होंगे, कल्टीवेट करते होंगे। इसके अलावा अगर आप बोन्स की क्वांटिटीज को देख लें, रिलेटिव क्वांटिटीज को अगर आप देख लें, तो ऐसा लगता है कि ज्यादातर जो लोग होंगे वो पैस्टुरलिस्ट होंगे और वो कैटल और बफेलो रियरिंग में, डोमेस्टिकेशन में बहुत मेजरली इन्वॉल्व रहे होंगे दोस्तों। इसके अलावा कैटल और बफेलो रियरिंग उनका मेजर ऑक्यूपेशन हो गया। इसके अलावा हो सकता है कुछ क्वांटिटीज में वो शीप, गोट हर्डिंग या लिमिटेड अमाउंट ऑफ डोमेस्टिकेशन इन अलग-अलग एनिमल्स का भी करते होंगे दोस्तों। इसके अलावा अगर हम एक बहुत इंपॉर्टेंट साइट देख लें, द्वारका। द्वारका पड़ता है जो जामनगर डिस्ट्रिक्ट है गुजरात का, उसमें। और जो मरीन आर्कियोलॉजिस्ट हैं, मतलब कि सी के अंदर बहुत सारी हो सकता है हमारे जो कल्चरल एलिमेंट्स हो सबमर्ज हो गए हों, क्योंकि ज्योग्राफिकली हो सकता है सिचुएशन चेंज हो गई हो, सी लेवल डिफर कर गया हो, हाइड्रोलॉजिकली चीजें बदल गई हों। तो जो हमारे मरीन आर्कियोलॉजिस्ट हैं, इन्होंने द्वारका की जो साइट है उसमें कई सारे सबमर्ज सेटलमेंट्स मिले हैं, जिसमें उन सी के अंदर सबमर्ज जो सेटलमेंट्स मिले हैं उसमें हमको इनर वॉल और आउटर वॉल, उसके अलावा हमको एक बड़ी स्टोन जेटी भी द्वारका साइट पे मिली है। इसके अलावा स्टोन के हमको एंकर्स मिले हैं। इसके अलावा हमको लस्चरस रेडवेयर भी देखने को मिला है। जो आइलैंड है बेट द्वारका का, उसमें मुझे लगता है यूनिकनेस है कि ये शायद हो सकता है गिनी चुनी साइट्स में से हो जो मरीन आर्कियोलॉजिस्ट द्वारा एक सबमर्ज साइट के रूप में डिस्कवर की है। ये जो सेटलमेंट है ये ऐसा लगता है कि रफली 4 kilometre long by half kilometre wide रहा होगा और इसमें बहुत सारे एलिमेंट्स ऐसे मिलते हैं कि जैसे जो भी पूरा सेटलमेंट रहा होगा पूरी तरह स्ट्रांगली फोर्टिफाइड रहा होगा। इनर वॉल, आउटर वॉल दोनों देखने को मिली हैं। इसके अलावा यहां पर हमको हड़प्पा की कुछ सील्स मिली हैं जो थ्री हेडेड एनिमल हैं, पशुपति जिनका हमने कहा, उनकी सील्स हमको देखने को मिली हैं। इसके अलावा जो लस्चरस रेडवेयर हैं, ब्राउन एंड रेडवेयर हैं, बीआरडब्ल्यू हैं। इसके अलावा एक जार भी यहां पर मिला है जिसमें जो हड़प्पन स्क्रिप्ट थी, अच्छा हड़प्पन स्क्रिप्ट अभी तक डिस्कवर कर पाए नहीं कर पाए, उसको डिसाइफर कर पाए नहीं कर पाए हैं। डिस्कवर तो हो गई लेकिन डिसाइफर अभी तक नहीं हो पाई, अभी तक नहीं समझ पाए हैं। और जैसा हमने पिछले अपने लेक्चर्स में बताया है, खासतौर से लेक्चर नंबर 9 10 में, कि क्योंकि उस साइट को हम अभी तक डिसाइफर नहीं कर पाए तो बहुत सारे हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन या एलिमेंट्स ऐसा हो सकता है जो अभी भी हमारी नॉलेज से दूर हो दोस्तों। इसके अलावा और बहुत सारी डिस्कवरीज जिसमें कॉपर स्मिथ का स्टोन मोल्ड है, शेल बैंगल्स हैं, इनकी अगर आप डेटिंग करेंगे तो जो बेट द्वारका आइलैंड है या द्वारका जो हमको सबमर्ज मरीन साइट मिली है, इसकी डेटिंग रफली 1500 टू 1600 BCE के आसपास होगी। और इस वजह से कई लोगों का यह भी कहना है कि इसकी डेट क्योंकि इतना पीछे है, शायद ये लेट हड़प्पन साइट के तौर पर इसको कैटेगराइज किया जाना ज्यादा सही होगा। इसके अलावा और भी कई लेट हड़प्पन साइट्स मिलती है हमको वेस्टर्न इंडिया में, जैसे कि Rupin valley of north Gujarat, उसमें हमको लस्चरस रेडवेयर नहीं मिलता है। इसके अलावा कई सारे सेटलमेंट्स जो कि पुराने सैंड ड्यून्स पे या जो सोर्सेज ऑफ वाटर हैं उनके नजदीक सिचुएटेड हों, ये भी हमको दिखाई देते हैं। तो ये बात हो गई कि कल्चरल ट्रांजिशन किस तरीके से वेस्टर्न इंडिया में या वेस्टर्न इंडियन सब कॉन्टिनेंट में हमको दिखाई देता है। तो तीन एरियाज कवर हो गए। सबसे पहले नॉर्थ वेस्ट एंड वेस्ट, फिर हमारा हो गया इंडो गैंगेटिक प्लेन, दोआब एरिया और अपर गंगा वैली, और तीसरा हो गया वेस्टर्न इंडिया। अब चौथा एरिया पे मूव करेंगे और वो है हमारा मिडिल गंगा वैली। जो मिडिल गंगा वैली है इसमें हमको बहुत सारे प्रोटो हिस्टोरिक साइट्स देखने को मिलते हैं, पर्टिकुलरली ट्रांस सरयू एरिया में। अगर आप नरहान देख लें, गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में जो पड़ता है, जो कि सरयू रिवर है जिसको रिवर घाघरा भी कहा जाता है, उससे रफली 30 किलोमीटर दूर लोकेटेड है। नरहान में अगर आप देख लें, डेटिंग देख लें नरहान की, तो रफली 1300 टू 700 BCE के आसपास दिखाई देती है। और यहां पर हमको रिमेन्स मिलते हैं वेटल और द्वाब के हाउसेस के, पोस्ट हॉल्स के। इसके अलावा जो पॉटरी है किस तरह की मिलती होगी नरहान में, पॉटरी हमको मिलती है BRW, white painted black and red ware BRW। इसके अलावा हमको कुछ white painted black slipped ware या रेड स्लिप्ड वेयर या प्लेन रेड वेयर, इसके भी एलिमेंट्स हमको मिलते हैं। ये जो trans Saryu area, trans Ghaggar area जिसको कहा जाता है। जो कॉपर ऑब्जेक्ट्स हैं इसमें हमको रिंग और फिश हुक मिलते हैं। इसके अलावा लो टिन ब्रॉन्ज का यहां पे यूज हमको दिखाई देता है। जो मेटल वर्कर्स हैं ऐसा लगता है कि काफी फेमिलियर होंगे अलॉइंग टेक्निक से, जो मेटल की कोल्ड वर्किंग है। इसके अलावा एनीलिंग और कास्टिंग, इसमें भी मुझे लगता है उनको एक्सपर्टीज उस वक्त हासिल होगी। अभी जो कुछ रिसेंट एक्सकवेशंस हैं, अगर आप मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट, जो जैसे ही मेरी तहसील खत्म होती है चंदौली में चकिया, मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट स्टार्ट हो जाता है, वहां पर अगिया भी जो साइट है, जो रफली 40 हेक्टेयर्स की साइट है, उसमें हमको एक लॉन्ग कल्चरल सीक्वेंस मिली है, जो कि नरहान फेज, नरहान फेज कहां पर है? रिवर घाघरा सरयू गोरखपुर में। वहां से लेके अर्ली मिडिवल पीरियड तक वहां पे हमको लगातार सीक्वेंस के बाद सीक्वेंस, हिस्टोरिकल सीक्वेंसेस के एविडेंस वहां पर हमको मिलते हैं।
मिर्जापुर की जो साइट है, मिर्जापुर की साइट में आपको Megaliths भी मिलते हैं और इसके अलावा जो नदर्न फ्रिंजेस हैं, विंध्यास हैं जो इलाहाबाद में, बांदा डिस्ट्रिक्ट है यूपी का, बनारस या वाराणसी है, मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट है, साउथ ईस्टर्न उत्तर प्रदेश, यहां पर भी हमको कई सारे Megaliths देखने को मिलते हैं। इसमें ककोरिया, जंग महल, कोटिया बहुत इंपॉर्टेंट एक्सकेवेशन साइट्स हैं। जो मेन टाइप ऑफ मेगालिथ हमको मिलते हैं वो जनरली केन्स हैं और स्टोन सर्कल्स हैं। और इन Megaliths में किस टाइप का बरियल ज्यादा कॉमनली हमको मिलता होगा? Fractional burial. इसके अलावा कुछ साइट्स हमको एनिमल बरियल्स का भी इंडिकेशन देती हैं। जो पॉटरी हमको मिलती है मिडिल गैंगेज वैली में, वो हमको ऐसा लगता है या जो हैबिटेशन है, बरियल्स हैं, वो B R W, black and red ware, उसके अलावा ब्लैक स्लिप्ड वेयर और रेड वेयर। और most of this pottery wheel made, और इसकी जो मेन फॉर्म्स हैं वो डिश बाउल्स हैं, परफोरेटेड वेसल्स हैं, लिड्स हैं, इसके अलावा पेडेस्टल कप्स हैं, इसके अलावा एलिप्टिकल एंड ग्लोबुलर जार्स हैं। बहुत सारे माइक्रोलिथ्स जो कि अगार, चालकोडेनी और चर्ट के बेसिकली बने होते हैं, यहां पर देखने को मिले हैं। बीट्स, टेराकोटा हो, सेमी प्रेशियस स्टोन्स हो, स्लिंग बॉल्स हो, ग्राइंडिंग स्टोन्स हो, इसके अलावा और भी कॉपर ऑब्जेक्ट्स हमको इन साइट्स में मिले हैं दोस्तों। तो अब हमारा कवर हो गया मिडिल गैंगे वैली। थोड़ा सा ईस्टर्न की तरफ और बढ़ा जाए दोस्तों, बात कर ली जाए अब ईस्टर्न इंडिया की। अगर ईस्टर्न इंडिया की हम बात करें तो जो अर्ली फेजेस रहे ऑक्यूपेशन के, चाहे वो चिरांद हो जो कि पटना के पास में है, सेनुवार हो ईस्टर्न इंडिया, इनको हम पहले लेक्चर नंबर मुझे लगता है सात, आठ और नौ में डिस्कस कर चुके हैं। इसके अलावा ये जो साइट्स हैं सेकेंड मिलेनियम बीसी से लगातार हैबिटेटेड की कंटिन्यूटी या हैबिटेशन कंटिन्यूटी हमको डेमोन्स्ट्रेट करती हैं। चिरांद साइट हमने बात की थी नियोलिथिक फेज, चालकोलिथिक फेज, वो कंटिन्यूटी हमको इस कल्चरल ट्रांजिशन जो कि 2000 बीसी से लेकर 600 बीसी के बीच में है, इसके बाद हमारा पहला किंगडम स्टार्ट हो जाता है, इसमें भी वो कल्चरल कंटिन्यूटी हमें दिखाई देती है। चिरांद चालकोलिथिक फेज जो सेकंड है उसमें जो नियोलिथिक पीरियड वन था उसकी कंटिन्यूटी हमको क्लियरली दिखाई देती है ईस्टर्न इंडिया में, चाहे फिर वो माइक्रोलिथ्स हो, पॉलिश्ड सेल्स हो, बीड्स हो जो कि टेराकोटा मिट्टी की बनी हो, स्टेटाइट हो, सेमी प्रेशियस स्टोन्स की बीड्स बनी हो, ये भी हमको दिखाई देते हैं। पॉटरी कैसी रही होगी ईस्टर्न इंडिया चिरांद साइड पे? बीआरडब्ल्यू, उसके अलावा मतलब ब्लैक एंड रेड वेयर, इसके अलावा grey buff black and slip red slip wares भी हमको दिखाई देते हैं। इसके अलावा कॉपर के आर्टिफैक्ट्स भी हमको दिखाई देते हैं दोस्तों। चिरांद के अलावा दूसरी इंपॉर्टेंट साइट है जो ईस्टर्न इंडिया में सेनुआर, ये नियोलिथिक चालकोलिथिक साइट के रूप में ज्यादा आइडेंटिफाइड है। इसके अलावा अगर हम सिंहमुख डिस्ट्रिक्ट में देख लें, बरीडू, उसमें छोटा नागपुर प्लेटो है जो झारखंड, वहां पर ये लोकेटेड है और यहां पे हमको लार्ज अमाउंट्स में Microliths, Neolithic cells, iron slag, wheel made pottery उसी नियोलिथिक लेवल पे हमको दिखाई देते हैं जिसमें नियोलिथिक एलिमेंट्स हमको पहले से कंटिन्यू नजर आते हैं। जो आयरन ऑब्जेक्ट्स हैं अब वो भी हमको बरीदू जो सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट है छोटा नागपुर प्लेटो झारखंड का, वहां पर दिखाई देने लग जाते हैं। अगर रेडियो कार्बन डेटिंग कर लें आप तो रफली 1401 से 837 BC की साइट ये जो है डेटेड है। तो ऐसा लगता है कि जो कनेक्शन रहा, जो कल्चरल पैटर्न है बिहार में, वेस्ट बंगाल में है, इनमें लगातार exchanges, cultural exchanges, cultural elements exchanges बने रहे होंगे। वेस्ट बंगाल में रफली 65 डिफरेंट BRW sites, मतलब black and red ware sites देखने को मिलती हैं। तो ये डिस्कशन हो गया हमारा बेसिकली ईस्टर्न इंडिया का। अब हम थोड़ा सा और ईस्ट की तरफ मूव करते हैं, ये last part of east in Indian subcontinent की तरफ बात करते हैं। नॉर्थ ईस्ट, अगर हम नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की बात कर लें, चाहे वो असम हो, अरुणाचल प्रदेश हो, मेघालय हो, त्रिपुरा हो, मणिपुर हो, नागालैंड हो, मिजोरम हो, यहां पर हमको बहुत रिच आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स मिलती हैं। इसके अलावा लेकिन एक लिमिटेशन है नॉर्थ ईस्ट में, अभी तक हमने बहुत ज्यादा साइट्स को प्रॉपरली एक्सकेवेट करके उनको एनालाइज नहीं किया है। इस वजह से डेटिंग की आर्टिफैक्ट जो यहां पे मिले हैं हमको किस पीरियड्स को बिलोंग करते होंगे उसकी भी इंफॉर्मेशन हमारे पास काफी लिमिटेड है when it comes to the north eastern part of Indian subcontinents. लेकिन हमको बहुत सारे नियोलिथिक टूल्स मिले हैं गारो हिल्स में, चाचर हिल्स में, नागा हिल्स में। लेकिन ज्यादातर जो टूल्स हैं वो सरफेस फाइंड्स हैं, मतलब ऊपर सरफेस पे जो मिल गए वो मिल गए। बहुत एक्सकेवेशन वर्क अभी तक नॉर्थ ईस्ट इंडिया में नहीं हो पाया है। अगर हम नॉर्थ गारो हिल्स की बात देख लें जिसमें देवजली हेडिंग है, वहां पे 45 सेंटीमीटर थिक हमको मिलते हैं नियोलिथिक डिपॉजिट्स, जिसमें हमको स्टोन और fossil wood axes, adze, chisels, hoe, grinding slabs, querns, mullets ये सब भी दिखाई देते हैं। इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट इंडिया में handmade grey, dull red pottery, इसके अलावा cord marks, dull red stamp pottery और प्लेन रेड पॉटरी भी दिखाई देते हैं। नॉर्थ ईस्ट में एक पिक्यूलियर फीचर है कि ये जो कल्चरल ट्रांजिशन टाइम रहा 2000 BC से 600 BC का, इसमें जो साइट्स मिली है नॉर्थ ईस्ट में, इसमें सभी साइट्स पे हमको स्टोन टूल्स या हैंडमेड पॉटरी नहीं दिखाई देती है। और कई जगह ये जो स्टोन टूल्स या हैंडमेड पॉटरी दिखाई देती है, काफी बाद में ऐसा लगता है कि शायद स्टार्ट हुई होंगी। इसका मतलब जो कल्चरल फेज वहां तक पहुंचा होगा वो बाकी जो साइट्स हैं, चाहे नॉर्थ वेस्ट हो, वेस्ट हो, या गैंगेज वैली हो, या eastern part of Indian subcontinent हो, उसके बाद उससे लेट ही पहुंचा होगा दोस्तों। इस वजह से नॉर्थ ईस्ट को अभी और समझने की, और एक्सप्लोर करने की, और एक्सकेवेट करने की या हिस्टोरियंस द्वारा और स्टडी करने की जरूरत है, ताकि यहां पे जो साइट्स हैं उनकी प्रॉपर क्रोनोलॉजी, उनकी प्रॉपर डेटिंग और नियोलिथिक और नियोलिथिक चालकोलिथिक होराइजन्स हैं इस part of subcontinent, north east part of Indian subcontinent, उसको और ज्यादा रोबस्ट तरीके से समझा जा सके। जो सिमिलैरिटीज हैं आर्टिफैक्ट्स की इस रीजन में और उसको हम कंपेयर करेंगे ईस्ट और साउथ ईस्ट एशिया से, वो सिमिलैरिटीज, वो कल्चरल कंटिन्यूटी भी हमें दिखाई देती है। लेकिन आर्टिफैक्ट्स में कुछ सिमिलैरिटी है, लेकिन बाकी तरह के exchange, social exchanges, traditional exchanges, economic exchanges in ancient times में जो नॉर्थ ईस्ट पार्ट है हमारे इंडियन सबकॉन्टिनेंट का और east and south east Asia है, उसमें वो एक्सचेंजेस लगातार चल रहे होंगे या नहीं होंगे, उसके बारे में डेफिनेट तरीके से अभी कोई स्टेटमेंट दिया जाना पॉसिबल नहीं है। अब हमने स्टार्ट किया अपना नॉर्थ वेस्ट, फिर वेस्ट, उसके बाद गैंगेज वैली, फिर मिडिल गंगा वैली, फिर वेस्टर्न इंडिया, फिर ईस्टर्न इंडिया, फिर नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया। तो रफली ये पूरा सेक्टर कवर होने के बाद अब हम थोड़ा सा नीचे मूव करना शुरू करते हैं। अब हम बात करते हैं सेंट्रल इंडिया की। जो सेंट्रल इंडिया है इसमें किस तरह के कल्चरल सीक्वेंसेस हमको देखने को मिले होंगे। इसमें एक बड़ा पिक्यूलियर कल्चर है जिसको कहा जाता है आहार कल्चर। ये अपने आप में अलग से स्टैंड आउट करता है। जो आहार कल्चर है ये फ्लरिश किया साउथ ईस्टर्न राजस्थान और उसके बाद इसने स्प्रेड किया अपने आप को जो मालवा रीजन है सेंट्रल इंडिया का, वहां पर। जो आहार कल्चरल लेवल्स हैं इनको आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कायथ और उसके अलावा जो चंबल वैली है उसके कई सारे डिफरेंट एक्सकेवेशन साइट्स पे। अगर पॉटरी की बात कर लें, जो आहार टिपिकल पॉटरी है वो है coarse, wheel made and BRW black and red ware. उस पे व्हाइट स्ट्रिप्स या व्हाइट पेंट से ग्राफिटी आपको देखने को मिल सकती है। ज्यादातर जो पॉटरी रही वो बाउल्स रहे या डिशेस ऑफ वेरियस काइंड्स रहे। उसके अलावा जो बाउल्स हैं उन पे थिन इंसाइज्ड ग्रूव्स और नेक आपको पिक्यूलरली आहार कल्चर में दिखाई देती है। इसके अलावा और कुछ टाइप की पॉटरी, चाहे वो रेड स्लिप वेयर हो, इसके अलावा वेरिएंट्स हो इसके जैसे tan, orange, chocolate, brown slip pottery, highly burnished pottery, ये भी हमको दिखाई देते हैं आहार कल्चर, जो कि सेंट्रल इंडिया या मालवा रीजन का एक इंपॉर्टेंट कल्चरल ट्रांजिशन एलिमेंट है। इसके अलावा कोर्स हैंडमेड रेड और ग्रे वेयर्स भी हमको यहां दिखाई देते हैं। एक जो यूनिक फीचर है आहार कल्चर का वो है टेराकोटास। जो एनिमल टेराकोटास हैं उसमें चाहे नेचुरलिस्टिक हो या स्टिलाइज्ड बुल फिगरीन्स हो, ये जो कि बहुत फाइन क्ले जिसमें बहुत कम इंप्योरिटी हो उसको बेक करके यूनिफॉर्मली हाई टेम्परेचर पे ये आहार कल्चर में बहुत कंसिस्टेंटली हमको देखने को मिलते हैं दोस्तों। कई सारे जो फिगरीन्स हैं जिसमें पर्टिकुलरली अगर आप बात कर लें तो पॉइंटेड हॉर्न्स हैं या प्रोमिनेंट हम्प्स और लॉन्ग पॉइंटेड हॉर्न्स हैं, ये हमको आहार कल्चर में सेंट्रल इंडिया में मालवा एरिया में दिखाई देते हैं। लेकिन ये जो प्रोमिनेंट हम्प्स हैं या लॉन्ग पॉइंटेड हॉर्न्स हैं इसमें किसी तरह का डेकोरेशन नहीं दिखाई देता, सिर्फ नेल के कुछ मार्क्स दिखाई देते हैं।
और एक इंटरेस्टिंग फाइंड है कि हमको यहां पे शॉर्ट हॉर्न्स एक पेडेस्टल, मतलब एक उभरा हुआ एरिया पेडेस्टल होता है, उसके ऊपर रखे हुए दिखाई दिए हैं। ऐसा लगता है कि जो शॉर्ट हॉर्न्स हैं ये बहुत रेयर हैं, हो सकता है इनका रिलीजियस या कल्टिक सिग्निफिकेंस रहा हो Ahar culture of Malwa region या सेंट्रल इंडिया। इस एरिया के जो रीजन है, इस cultural transition period from 2000 BC to 600 BC, ऐसा लगता है कि छोटे स्मॉल मड हाउसेस में रहते होंगे। इसके अलावा उनकी जो वॉल्स होंगी वो रीड स्क्रीन्स की बनी होंगी, थिकली प्लास्टर्ड विद मड। इसके अलावा जो हाउस फ्लोर्स होंगे, हाउस फ्लोर्स होंगे वो ग्रेवल, कॉबल, उसके अलावा कॉम्पैक्ट क्ले के बने होंगे। दोस्तों अगर हम कयात की बात देख लें तो वहां पर हमको एविडेंस मिलता है लार्ज स्केल फायर। जब आहार कल्चर खत्म होने को आता है तो लार्ज स्केल फायर्ड ब्रिक्स और स्ट्रक्चर्स का वहां पे एविडेंस दिखना शुरू हो जाता है। तो आहार कल्चर एक पिक्यूलर फीचर है सेंट्रल इंडिया का इस कल्चरल ट्रांजिशन में। जो दूसरा पिक्यूलर फीचर है सेंट्रल इंडिया का या cultural sequence in central India का, वो है मालवा कल्चर। आहार कल्चर जब खत्म हो जाता है तो उसका खत्म होने के बाद जो फॉलोअप कल्चर है वो है मालवा कल्चर। अगर एक इंपॉर्टेंट साइट की बात कर लें, नरवटोली जो कि वेस्टर्न निमाड़ डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है या जो नर्मदा रिवर है उनके सदर्न बैंक में पड़ता है, ये इस मालवा कल्चर को रिप्रेजेंट करने वाला लार्जेस्ट सेटलमेंट कहा जा सकता है। इसकी अगर हम डेटिंग की बात देख लें तो रफली 2000 BC to 1750 BC। इसके अलावा और इंपॉर्टेंट साइट्स जैसे कि महेश्वर है निमाड़ डिस्ट्रिक्ट में, नागदा है उज्जैन डिस्ट्रिक्ट में, ईरान है सागर डिस्ट्रिक्ट में। कल्चरल सीक्वेंस जो अभी कुछ रिसेंटली एक्सकेवेटेड साइट्स हैं, चाहे चिचाली हो खरगांव डिस्ट्रिक्ट की, उसके उसमें हमको आहार, मालवा, जोरवे और अर्ली हिस्टोरिकल लेवल सारे कल्चरल सीक्वेंसेस हमको इस पर्टिकुलर साइट चिचाली पे दिखाई देते हैं। जो टिपिकल पॉटरी है मालवा कल्चर की वो थोड़ी सी कोर्स है, फाइन नहीं कोर्स है। उसके अलावा उस पर थिक बफ और ऑरेंज स्लिप क्लियरली आइडेंटिफाई आप कर पाएंगे। मालवा वेयर जो है ये फॉर्म और डिजाइन्स में बहुत ज्यादा रिच है। More than 600 different kind of motifs, चाहे वो पॉट्स पे हो, ज्योमेट्रिकल हो, नेचुरलिस्टिक हो, मालवा कल्चर को रिप्रेजेंट करते हैं। वो मोटिव्स हो सकते हैं प्लांट्स के, एनिमल्स के, इवन ह्यूमंस के, जो आपको पॉट्स पे, पॉटरी पे क्लियरली मार्क्ड दिखाई देते हैं। इसके अलावा रिप्रेजेंटेशंस, चाहे ब्लैक बक हो, बुल हो, डियर हो, पिकॉक हो, पिग हो, टाइगर हो, पैंथर हो, फॉक्स हो, टॉर्टोइज हो, क्रोकोडाइल हो, इंसेक्ट्स हो, ये भी हमको मालवा कल्चर में दिखाई देते हैं। तो सबसे बड़ी साइट कौन सी है मालवा कल्चर की?
नवटोली, नवटोली हमको प्लानिंग का कोई साइन डेमोन्स्ट्रेट नहीं करती। ऐसा लगता है कि जो घर बने हुए, हाउसेस बने हुए हैं, हैफाजार्ड तरीके से, अनप्लान्ड तरीके से बने हैं, लेकिन अनप्लान्ड और हैफाजार्ड होने के बावजूद भी सभी हाउसेस, घरों के बीच में एक लेन बहुत क्लियरली है। साथ ही साथ नवटोली या मालवा कल्चर में ऐसा लगता है कि जो लोग रहते होंगे वो सर्कुलर या ऑब्लोंग वाटल दोआब हाउसेस जो बने थे और जो फ्लोर्स थे उसको लाइम से प्लास्टर किया जाता था, ऐसे घरों में शायद मालवा कल्चर के लोग रहते होंगे। जो हाउसेस थे इनमें वुडन पोस्ट, इसके अलावा रूफ को सपोर्ट करने के लिए ज्यादातर कैनोनिकल या कोनिकल रूफ्स हमको दिखाई देती हैं। हमको चूल्हास दिखाई देते हैं जिन पर आप खाना पका सकते हैं। इसके अलावा स्टोरेज जार्स भी हमको दिखाई देते हैं। नागदा साइट की आप बात कर लें जो कि चंबल रिवर के बैंक पे हैं, तो यहां पर भी हमको मड ब्रिक के यूज के एविडेंस मिलते हैं। इसी तरीके से तीसरी इंपॉर्टेंट साइट होगी मालवा कल्चर की ईरान। और ईरान जो कल्चर है इसमें हमको बहुत सारे मड फोर्टिफिकेशन वॉल है या मोट है ये दिखाई देते हैं। अच्छा, एक अगर इंपॉर्टेंट आप पिक्यूलियर बात समझ लें मालवा कल्चर की, तो मालवा कल्चर में कॉपर आर्टिफैक्ट्स हमको अब कम दिखाई देने पड़ जाते हैं और कॉपर के बजाय स्टोन आर्टिफैक्ट्स हमको ज्यादा दिखते हैं। और कई हिस्टोरियंस का यह मानना है कि शायद कॉपर की स्कैर्सिटी या कॉपर मिलना अब कम होता जा रहा हो, इस वजह से बहुत सारी लार्ज क्वांटिटीज में हमको कॉपर के बजाय स्टोन जैसे कि स्टोन ब्लेड्स दिखाई देती हैं। रफली 23,000 माइक्रोलिथ्स हमको नवटोली एक्सकेवेशंस में मिले हैं अभी तक दोस्तों, जो कि चालकेडोनी एटसेट्रा, कई सारी अगाट, जैस्पर क्वार्ट्स के भी ये स्टोन ब्लेड्स बने हुए हैं। अब बात हो गई सेंट्रल इंडिया की, और मूव किया जाए हमारे इंडियन सबकॉन्टिनेंट के डेक्कन पार्ट में। अब हम बात करते हैं जो हमारा डेक्कन एरिया है इंडियन सबकॉन्टिनेंट का, उसके जो चालकोलिथिक फार्मर्स हैं उनके कल्चरल एलिमेंट्स क्या रहे होंगे इस cultural transition phase between 2000 BCE to 600 BCE दोस्तों। तो जो चालकोलिथिक फार्मर्स हैं डेक्कन के, इनका जो बहुत इंटरेस्टिंग ट्रांजिशन या कल्चरल ट्रांजिशन दिखाई देता है वो जो लेट हड़प्पन कल्चर है और जो मालवा कल्चर है उसका मिक्स हमको दिखाई देता है डेक्कन एरिया में। अगर आप डिस्कवरीज देख लें दाइमाबाद, तो दाइमाबाद में हमको लेट हड़प्पन कल्चर के काफी एक्सटेंशंस दिखाई देते हैं। इसके अलावा अगर आप बात कर लें बाकी रीजन की, तो वहां पर ऐसा लगता है कि ज्यादातर एरिया में, डेक्कन एरिया में चालकोलिथिक कल्चरल सीक्वेंस जिसमें सालवड़ा कल्चर हमको दिखाई देता है मालवा और Jorwe Culture के बाद। जो सावल्डा कल्चर है ये हड़प्पन या लेट हड़प्पन फेज की कंटिन्यूटी के रूप में ज्यादा स्टैब्लिश करता है और ये आता है जब मालवा कल्चर, Jorwe Culture खत्म हो जाता है उनके बाद। इसकी जो दो इंपॉर्टेंट साइट्स हैं वो हैं दाइमाबाद और इनामगांव। और मालवा कल्चर जैसा हमने देखा कि नॉर्थ ईस्टर्न राजस्थान से लेकर एक्सटेंड करता हुआ मालवा प्लेटो तक बेसिकली पहुंचा सेंट्रल इंडिया में, वहां से अभी एक्सटेंड होके पहुंचा डेक्कन में। जो मेन कॉन्सेंट्रेशन है डेक्कन में मालवा कल्चर की, वो है तापी वैली। इसके अलावा कुछ सेटलमेंट्स हमें मिलते हैं प्रवारा, गोदावरी और भीमा वैलीज के आसपास भी। जो अर्ली चालकोलिथिक फार्मर्स हैं डेक्कन के, ऐसा लगता है इनका फूड ये कैसे गेन करते होंगे, ये फूड अपना ऐसा लगता है गेन करते होंगे फार्मिंग से, हंटिंग से और फिशिंग से। और कौन सा इनका स्टेपल फूड होगा? मोस्ट लाइकली बार्ले। इसके अलावा हो सकता है कि वीट कल्टीवेशन भी थोड़ा बहुत किया जाता रहा हो, लेकिन क्योंकि डेक्कन एरिया में रेनफॉल हमेशा एक इशू है तो बार्ले एक ज्यादा नेचुरल क्रॉपिंग पैटर्न है। अगर आप फॉनल रिमेन्स देख लें इनाम गांव में, तो बहुत सारे डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स जैसे कि humped cattle, buffalo, goat, sheep, dog और पिग, इसके भी हमको रिफ्लेक्शंस या रेमिनेंट्स मिलते हैं। बहुत सारे वाइल्ड एलिमेंट्स जैसे कि सांबर हो, चीतल हो, ब्लैक बक हो, हर हो, मंगूज हो, बहुत सारे बर्ड्स, रेप्टाइल्स, फिश, इन सब के भी हमको बोन्स यहां पर मिलते हैं दोस्तों। इसके अलावा टूल्स की बात कर लें तो स्टोन टूल्स हो चाहे कॉपर टूल्स हो, इसके अलावा मालवा कल्चर साइट्स या उनके टूल्स या उनका जो कंटिन्यूटी है वो भी हमको डेक्कन में दिखाई देते हैं। पॉलिश्ड स्टोन टूल्स डेक्कन में मिलते होंगे या नहीं? मिलते हैं, लेकिन बहुत रेयर मिलते हैं। और अगर आप पॉलिश स्टोन एक्सेस या पॉलिश स्टोन टूल्स की बात कर लें और इनका माइक्रोवियर एनालिसिस करवाएं कि अगर उनकी कटिंग एज का आप देखें किस तरीके से इसमें वेयर हुआ होगा, किस चीज को उनको काम में लिया जाता होगा, तो उससे ऐसा लगता है कि बहुत सारे डिफरेंट पर्पसेस के लिए इन पॉलिश्ड स्टोन एक्सेस को यूज में लिया जाता रहा होगा, जैसे कि प्लांट वर्किंग, जैसे मीट कटिंग, जैसे एंटलर या बोन वर्किंग, जैसे हाइड स्क्रेपिंग। इसके अलावा कॉपर आर्टिफैक्ट्स में नाइफ्स हैं, चीजल्स हैं, ऑर्नामेंट्स हैं, बैंगल्स हैं, बीट्स हैं, ये भी हमको दिखाई देती हैं डेक्कन कल्चर में। अब जो डेक्कन का कल्चरल ट्रांजिशन है या chalcolithic farmers of the Deccan है, इसके जो एक पिक्यूलियर कल्चरल एलिमेंट है जिसको कहा जाता है Jorwe culture of the Deccan, इसके बारे में एक शॉर्ट डिस्कशन हो जाए। Jorwe Culture पहली बार किस साइट पे मिला होगा? ऑफ कोर्स जॉर्वे। और उसके बाद जब बाकी साइट्स एक्सकेवेट की जाने लगी तो बहुत सारी साइट्स में, चाहे वो मॉडर्न महाराष्ट्र हो, सिर्फ अगर आप कोस्टल कोंकण डिस्ट्रिक्ट को हटा लें तो ज्यादातर जो मॉडर्न महाराष्ट्र है वहां पर हमको Jorwe Culture के रेमिनेंट्स मिलते हैं। जो परवारा गोदावरी वैलीज हैं, ऐसा लगता है कि इस Jorwe Culture का न्यूक्लियस मतलब यहीं से स्टार्ट हुआ होगा, उसके बाद बाकी महाराष्ट्र एरिया में ये स्प्रेड किया होगा। जो पेरिफेरल जोन्स हैं वो रिवर तापी जो एमपी में पड़ती है वहां तक या गुजरात में पड़ती है वहां तक ये एक्सटेंडेड रहे थे। जो मेन एक्सकेवेटेड साइट्स हैं Jorwe culture of the Deccan के, वो हैं दाइमाबाद, इनामगांव, थेयोर, सोनगांव, चंदौली, ये चंदौली नहीं यूपी वाला, महाराष्ट्र का चंदौली, बहाल, प्रकाश, जोरवे एंड नेवासा।
प्रकाश Jorwe Culture की सबसे बड़ी साइट है तापी वैली में, और दाइमाबाद गोदावरी वैली में सबसे बड़ी साइट है Jorwe Culture की। और इसी तरीके से भीमा वैली में इनाम गांव सबसे बड़ी साइट है Jorwe Culture की। ये जो तीनों सेटलमेंट्स हैं, चाहे हम बात कर लें प्रकाश साइट की, दाइमाबाद की, इनाम गांव की, तो तीनों ही साइट्स 20 हेक्टेयर से ज्यादा बड़ी हैं। दोस्तों ये जो तीनों साइट्स हैं ये परमानेंट एग्रीकल्चरल विलेजेस को रिप्रेजेंट करती हैं और जॉर्वे, बहाल और नेवासा मिड साइज सेटलमेंट के रूप में कैटेगराइज किए जा सकते हैं। जो एवरेज Jorwe Culture है, ऐसा लगता है कि जनरली इनका जो सेटलमेंट साइज रहा होगा वो रफली वन टू टू हेक्टेयर्स, मतलब बहुत स्मॉल सेटलमेंट्स के रूप में इनको जाना जाता है। इसके अलावा ऐसे स्मॉल सेटलमेंट्स में आप वल्की और गोटकिल को भी कैटेगराइज कर सकते हैं। बहुत सारे फैक्ट्स ऐसा इंडिकेट करते हैं कि शायद Jorwe Culture में सेटलमेंट हायरार्की या सोशल हायरार्की के कुछ एलिमेंट्स प्रेजेंट हो सकते हैं। रेडियो कार्बन डेटिंग अगर आप देख लें नेवासा, चंदौली, सोनागांव, तो इसका टाइम फ्रेम हमें दिखाई देता है रफली 1300 टू 1000 BC। इनाम गांव की अगर हम बात कर लें जिसमें अर्ली Jorwe Culture का रिप्रेजेंटेशन है रफली 1400 टू 1000 BC के आसपास, और जो लेट Jorwe Culture है वो रफली 1000 BC से 700 BC तक कंटिन्यू करता है। जो जोरवे पॉटरी है ये फाइन, वेल बेक्ड और बहुत रिच है डिजाइन्स और फॉर्म्स में। जो पॉट्स हैं वो जनरली रेड हैं या ब्राइट ऑरेंज हैं, मैट सरफेस, और उनका शेप क्या है Jorwe Culture के पॉट्स का? जनरली जियोमेट्रिक और पेंटिंग ब्लैक पेंटेड। जो शेप्स हैं वो कॉन्केव साइडेड बॉल, उसके बाद sharp carination, spouted jar with flaring mouth, फिर high neck jar with globular profile. इसके अलावा कई सारे coarse handmade red and grey pottery भी हमको Jorwe Culture में दिखाई देती है। इसके अलावा हमको ओवल लैम्प्स रेड और ग्रे टाइप के Jorwe Culture में दिखाई देते हैं। कई सारे ब्लेड फ्लेक्स जो कि सिलीशियस स्टोन या चाल्कोडेनी और अगाट के बने हो, ये भी हमको Jorwe Culture को रिप्रेजेंट करते हुए दिखाई देते हैं। पॉलिश स्टोन एक्सेस जिसमें चीजल्स हैं, ये बहुत कम हमको दिखाई देती हैं Jorwe Culture में। ऑर्नामेंट्स की अगर हम बात कर लें Jorwe Culture की, तो बीड्स जो कि चाल्सीडेनी, अगाट, कैरेलियन, जैस्पर, इन सब की बनी होंगी। गोल्ड भी हमको कुछ कुछ साइट्स पे दिखाई देता है, जैसे कि बीड्स जो हैं दाइमाबाद। इसके अलावा इनाम गांव में जो स्पाइरल ईयर ऑर्नामेंट्स हैं उसमें गोल्ड का यूज हमको दिखाई देता है। इनाम गांव की अगर हम बात कर लें तो वहां पर पॉटरी किलन्स और बहुत सारी लाइम किलन्स भी हमको दिखाई देती हैं। इस एरिया में कॉपर ऐसा लगता है बहुत स्कार्स था या रेयर था या कम था, इस वजह से एक्सेस के लिए हमको कॉपर नहीं दिखाई देता है। चीजल्स में भी हमको बहुत ज्यादा कॉपर का यूज दिखाई नहीं देता है। नाइफ्स, फिश हुक, ये सारी चीजों, बीड्स, बैंगल्स में कॉपर हमको काफी कम दिखाई देता है Jorwe Culture या Jorwe Culture की साइट्स में।
फर्नेसेस हमको देखने को मिली हैं। इनफैक्ट एक फर्नेस हमको जो देखने को मिली है इनाम गांव में, ऐसा लगता है कि शायद वो फर्नेस यूज की जाती होगी कॉपर को एक्सट्रैक्ट करने की। जो Jorwe Culture साइट्स हैं, ऐसा लगता है कि वहां पर जो अडल्ट्स थे उनको किस पोजीशन में बरी किया जाता होगा, एक्सटेंडेड बरियल पोजीशन। और जो चिल्ड्रन थे उनको अर्न्स में बेसिकली प्लेस किया जाता होगा हॉरिजॉन्टली माउथ टू माउथ। जो बरियल पिट्स हैं इनको हाउस फ्लोर्स में डिग किया जाता था, कभी-कभी जो घर के कोर्टयार्ड्स हुआ करते थे उनमें भी शायद डिग किया जाता रहा होगा। एक जो बहुत अनयूजुअल फीचर है पर्टिकुलरली एडल्ट्स को लेके कि उनके फीट्स को डेलिबरेटली कट कर दिया जाता था, और ऐसा मानना है शायद इस वजह से कि उनकी जो स्पिरिट होगी, जिसकी डेथ हो गई, जिसको आप बरी कर रहे हैं उसके फीट को आप कट कर लेंगे तो उसकी जो स्पिरिट होगी, आत्मा होगी, वो शायद कभी उस घर को छोड़ के नहीं जा पाएगी। मतलब ये इमोशनल कनेक्ट रहा करता होगा अपनी फैमिली रिलेशनशिप्स का उस वक्त। अगर फीट को कट कर लेंगे तो घर छोड़ के स्पिरिट कैसे लीव करेगी। हमारे साथ ही हमारे फ्लोर के नीचे जहां हमने बरियल किया है, हमारे कोर्टयार्ड में जहां बरियल किया है, अभी भी वो फॉरएवर वहीं पे रहेंगे। 1000 बीसी तक की अगर हम बात देख लें तो जो जॉर्वे सेटलमेंट्स है नदर्न डेक्कन में, ये धीरे धीरे करके खत्म या डीके या डेजर्टेड होने लग गए। इनाम गांव की साइट जरूर 700 बीसी तक हमको दिखाई देती है, लेकिन Jorwe Culture की बाकी डेक्कन की जो साइट्स हैं वो रफली 1000 बीसी के आसपास सर्वाइव करती हुई नहीं दिखाई देती हैं। एक थ्योरी ये भी है कि हो सकता है कि क्योंकि बारिश कमी हो, एरिडिटी बढ़ रही हो, तो इस वजह से फूड एक बड़ा प्रॉब्लम हो गया हो, खाने की दिक्कत हो, इस वजह से हो सेटलमेंट्स या तो माइग्रेट कर गए हों या वहीं पे डीके और डिग्रेड होकर डिस्ट्रॉय हो गए हों। हमको बर्न स्ट्रक्चर्स के भी कुछ कुछ एविडेंस मिले हैं जो भी शायद सजेस्ट करते होंगे कि जब सेटलमेंट्स उन्होंने छोड़े होंगे शायद एरिडिटी या फूड स्कैर्सिटी की वजह से, तो अपने सेटलमेंट्स को बर्न करके वो वहां से गए होंगे दोस्तों। अब डीप चला जाए जो नियोलिथिक चालकोलिथिक साइट्स हैं हमारी साउथ इंडिया की, अगर आप अर्ली ऑक्यूपेशंस देख लें उन साइट्स की, चाहे वो उटनूर हो, वटगल हो, बुडिहाल हो, यहां पे हमको जो नियोलिथिक फेज है उसकी first sites of South India के रूप में आइडेंटिफाई करने में मदद मिलती है। जो सेकंड फेज है नियोलिथिक का साउथ इंडिया में, इसमें बहुत सारी ओल्डेस्ट साइट्स और अभी कुछ न्यू साइट्स जो एक्सकेवेट हुई हैं ऐड होती जा रही हैं। जैसे वटगल की आप बात कर लें तो ये एक ओल्ड साइट के रूप में जानी जाती है जो ऐसा लगता है कि सेकंड मिलेनियम BCE से कंटिन्यू कर रही हो, और इनफैक्ट इसकी अगर आप डेटिंग देख लें तो रफली 2000 बीसी के आसपास इसको डेट किया जा सकता है। यहाँ पे हमको तीन बरियल और बहुत सारे लार्ज स्टोरेज पिट भी देखने को मिले हैं। आर्टिफैक्ट्स की अगर आप बात कर लें साउथ इंडिया के जो नियोलिथिक चालकोलिथिक साइट्स हैं, तो यहाँ पे आपको टेराकोटा फिगरीन्स, उसके अलावा बीड्स मिल जाएंगे, लेपिस लजूली या फिर डोलेराइट, कॉपर और ब्रॉन्ज और मरीन शेल की। एक इंटरेस्टिंग जो फीचर है वो है मेगालिथिक चैम्बर ग्रेव्स। जो इन्फेंट बरियल्स थे साउथ इंडिया में ज्यादातर अर्न एंड एक्सटेंडेड टाइप के बरियल्स देखे गए हैं। जो सेकंड स्टेज है सदर्न नियोलिथिक चालकोलिथिक फेज की, वो संगनकल्लू, ब्रह्मगिरी, पेकलीहाल, मस्की, टकलकोटा, हल्लूर, जिनकी रफली अगर आप टाइम ब्रैकेट देख लें डेटिंग, तो रफली 2100 BCE से रफली 1700 BCE तक जिनको आप कार्बन डेट कर सकते हैं। ज्यादातर सेटलमेंट्स हमको जो साउथ इंडिया में मिले नियोलिथिक चालकोलिथिक साइट्स एज कल्चर ट्रांजिशन में, वो ऐसा लगता है कि ग्रेनाइट हिल्स के टॉप पे या फिर हिल साइड्स के जो टेरेसेस थे उनको लेवल करके या हिल्स के पीछे जो प्लेटो एरिया था, फ्लैट एरिया था, वहां पर हमको देखने को मिलते हैं। ऐसा लगता है यहाँ के लोग वेटल और द्वाब हट्स में रहते होंगे। इसके अलावा सेल्स और ब्लेड्स काफी लार्ज क्वांटिटीज में और कुछ क्वांटिटीज में कॉपर और ब्रॉन्ज आर्टिफैक्ट्स भी हमको यहां पर मिलते हैं। जो पॉटरी है, ऐसा लगता है कि जो पुरानी नियोलिथिक साइट्स हैं इस एरिया में, उसी पॉटरी को कंटिन्यूटी हमको दिखाई देती है Neolithic Chalcolithic sites of South India में। दोस्तों एक्सटेंडेड बरियल से अगर हम बात कर लें तो जो भी हैबिटेशन एरिया जहां पे लोग रहते होंगे वहां पर, उसके अलावा कुछ जगह जो चिल्ड्रन हैं उनको अर्न्स में बरियल किया जाता था हैबिटेशन साइट से थोड़ा सा दूर। अगर हम बात कर लें संगनकल्लू जो कि बेलरी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है कर्नाटक के, तो यहां पर जो अर्ली नियोलिथिक फेज है इसमें सिरामिक जिसमें कॉपर का कोई यूज नहीं देखा गया है, और उसके बाद फॉलोअप होता है एक फेज जहां पे कुछ कॉपर टूल्स देखे गए हैं और व्हील मेड पॉटरी भी अपना एडवेंट करती है। दोनों ही जगह में हमको ग्राउंड पॉलिश स्टोन टूल्स मिलते हैं, माइक्रोलिथ्स मिलते हैं, बोन पॉइंट्स मिलते हैं और चीजल्स मिलते हैं। जो पॉटरी है Neolithic Chalcolithic phase in South India, ये क्या है? BRW, black on red ware. इसके अलावा कुछ जगह हमें रेड ऑकर पॉटरी भी मिलती है और ज्यादातर जो पॉटरी है ये कोर्स ब्राउन या ब्लैक पॉटरी है। अच्छा, मोस्टली फिगरीन्स या टेराकोटा फिगरीन्स हमको इस एरिया में कैसे मिलते होंगे? बुल्स और बर्ड्स के। इसके अलावा आपको बोन्स मिलती हैं कैटल, शीप, गोट और डॉग। जो नियोलिथिक फेज है संगनकल्लू में, ऐसा लगता है रफली 2000 बीसी के आसपास स्टार्ट हो गया होगा। एक दूसरी इंपॉर्टेंट जो साइट है साउथ इंडिया की, जो बेसिकली नियोलिथिक चालकोलिथिक साइट के रूप में आइडेंटिफाइड है, वो है ब्रह्मगिरी, और ब्रह्मगिरी पड़ती है चित्रदुर्ग एरिया में। नियोलिथिक जो साइट है ये मार्क्ड है वेटल और द्वाब हट्स, इसके अलावा वुडन और बैम्बू पोस्ट जिनको स्टोन से सपोर्ट किया जाता होगा। और आर्टिफैक्ट्स की बात देख लें इस पर्टिकुलर साइट ब्रह्मगिरी में, तो ग्राउंड और पॉलिश स्टोन टूल्स, उसके अलावा माइक्रोलिथ ब्लेड्स, उसके अलावा ग्रेन पॉटरी, सो ज्यादातर हैंडमेड बेसिकली हमको दिखाई देती है। कॉपर ब्रॉन्ज ऑब्जेक्ट्स भी यहां दिखाई देते हैं, लेकिन बाद लेटर के पीरियड्स में। बरियल्स, एक्सटेंडेड बरियल्स एडल्ट्स के लिए और चिल्ड्रन के लिए अर्न बरियल्स।
अगर आप बात देख लें पिकलीहाल साइट की, तो यहां पे जो लोअर लेवल्स हैं वहां पे हमको सर्कुलर हट्स, न्यूलिथिक टूल्स और माइक्रोलिथिक ब्लेड्स देखने को मिलते हैं। जो पॉटरी है पिकलीहाल में वो हैंडमेड है और ज्यादातर ग्रे और बर्निश्ड ग्रे वेयर्स की बनी हुई है। इसके अलावा बहुत सारे स्पेसिमेन आपको मिलते हैं black, buff, red, brown wares और कुछ पेंटिंग्स हमको मिलती हैं red ochre and purple. Terracotta figurines अगर आप देख लें, चाहे ह्यूमंस के हों, एनिमल्स हों, बर्ड्स के हों, ये भी हमको दिखाई देते हैं दोस्तों। क्रॉपिंग पैटर्न की अगर हम बात कर लें साउथ इंडिया में इस कल्चरल ट्रांजिशन पीरियड में, तो क्रॉपिंग पैटर्न्स हमको मिलते हैं, ऐसा लगता है खरीफ जो क्रॉप्स हैं, समर की जो क्रॉप्स हैं, इसके अलावा स्मॉल मिलेट्स, पल्सेस खासतौर से मूंग और हॉर्स ग्राम यहां पे कल्टीवेट किए जाते होंगे। इसके अलावा एडिशनल क्रॉप्स चाहे वीट हो, बार्ले हो, पिजन पी हो, पर्ल मिलेट हो, हेसिंथ बीन हो, ये भी शायद सेलेक्टिवली कुछ एरियाज में हो सकता है उस वक्त ग्रो किए जाते रहे होंगे। वीट और बार्ले ऐसा लगता है कि विंटर क्रॉप्स होंगी और फ्रूट और ट्यूबर्स ऐसा लगता है कि सिर्फ ड्राई सीजन में कल्टीवेट किए जाते रहे होंगे दोस्तों। अब थोड़ा सा डिस्कशन हो जाए इस पूरे डिस्कशन को रैप अप करने के लिए। इससे पहले हम मूव कर रहे हैं हमारे अपने second part of today's lecture which is extremely important कि किस तरीके से कॉपर और ब्रॉन्ज से अब आयरन इंडियन सब कॉन्टिनेंट में देखने को मिला है। थोड़ा सा डिटेल डिस्कशन हो जाए Megaliths पे या इंडियन Megaliths पे। जैसा हमने डिस्कस किया कि Megaliths होते क्या हैं। Megaliths ऐसे होते हैं कि बड़े-बड़े स्टोन से अगर आप कोई स्ट्रक्चर बना लें और बहुत प्लान्ड शायद ना हो, रफ तरीके से उनको अरेंज कर दें, उसको कहा जाता है Megaliths दोस्तों। और जो Megaliths हैं, ये जो आयरन टेक्नोलॉजी है उसके शुरुआती दौर में और ज्यादा हमको दिखाई देते हैं पेनिनसुलर इंडिया में। तो मुझे लगता है अभी एक अच्छा टाइम है इस डिस्कशन को स्टार्ट करके क्लोज आउट करने का, और फिर हम मूव करेंगे कि आयरन टेक्नोलॉजी ने इंडियन सब कॉन्टिनेंट में इस कल्चरल ट्रांजिशन में कैसे अपना रोल प्ले किया। जो वर्ड है मेगालिथ, ये दो ग्रीक वर्ड से आता है। मेगा मींस ग्रेट या बिग और लिथोस मींस स्टोन। इसका मतलब Megaliths बहुत अलग-अलग टाइप के मॉन्यूमेंट्स हो सकते हैं, लेकिन उसमें एक चीज हमेशा कॉमन होगी कि जो भी Megaliths होंगे ये लार्ज, बड़े, रफली ड्रेस्ड जो स्लैब्स ऑफ स्टोन्स होंगे उनसे बनाए गए होंगे। ऐसे जो मॉन्यूमेंट्स है, क्या इंडिया, सिर्फ इंडिया में ही आपको देखने को मिले हैं? नहीं, वर्ल्ड के रफली सारे पार्ट्स में, चाहे यूरोप हो, एशिया हो, अफ्रीका हो, सेंट्रल और साउथ अमेरिका हो, वहां भी मेगालिथ स्ट्रक्चर्स हमको देखने को मिले हैं। इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ये ज्यादातर जो Megaliths हैं हमको far south, Deccan plateau, Vindhyan और अरावली रेंजेस और नॉर्थ वेस्ट में देखने को मिलते हैं। ये जो प्रैक्टिस है Megaliths बनाने की, ये आज भी कुछ ट्राइबल कम्युनिटीज में हमको कंटिन्यू दिखाई देती है, जैसे कि जो असम के खासी ट्राइब्स हैं या जो मुंडाज हैं छोटा नागपुर प्लेटो के, वो आज भी इन मेगालिथ स्ट्रक्चर्स को इंटीरियर्स में कंस्ट्रक्ट या कंटिन्यू करते हुए दिखाई देते हैं। जो टर्म है मेगालिथिक कल्चर, ये बेसिकली मतलब जो भी कल्चर एसोसिएटेड हो ऐसी साइट से जिनको आप मेगालिथ कह सकें या लार्ज स्टोन से स्ट्रक्चर बनाए रफ तरीके से, उनका जो भी कल्चरल सेटिंग हो, एलिमेंट्स हो, उसको आप क्या कहेंगे? मेगालिथ या मेगालिथिक कल्चर। Megaliths कई बार ऐसा लगता है कि एक डोमिनेंट फीचर होंगे एक होमोजीनियस, इंडिपेंडेंट और dispersed type of cultural setting के दोस्तों। लेकिन ये जो व्यू रहा कि अपने आप में डिस्टिंक्ट रहे होंगे, डिस्पर्स्ड रहे होंगे, डोमिनेंट रहे होंगे, ये व्यू अब एक्सेप्टेड नहीं है। इसका मतलब कि मेगालिथ कल्चर्स में भी बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वेरिएशंस हमको देखने को मिले होंगे। तो एक सिंगुलर मेगालिथिक कल्चर, एक होमोजीनियस मेगालिथिक कल्चर कैटेगराइज कर देना सारे मेगालिथिक फीचर्स को अब एक्सेप्टेबल नहीं है। जो Megaliths हैं ये कई बरियल टाइप्स को डेमोन्स्ट्रेट करते हैं, रिफ्लेक्ट करते हैं कि अलग-अलग टाइम में अलग-अलग जगह पे किस टाइप का बरियल किया जाता था, ये भी मेगालिथ साइट्स के साथ या मेगालिथिक साइट्स के साथ एसोसिएटेड है। बहुत सारी जो बरियल प्रैक्टिसेस हैं इनका ओरिजिन अगर आप ट्रेस करने लग जाएं तो नियोलिथिक चालकोलिथिक कॉन्टेक्स्ट या उस टाइम से आप उसको ट्रेस कर पाएंगे। जैसे कि पिट ऑन अर्न बरियल्स जो कि हमको south Indian Neolithic chalcolithic sites पे मिलते हैं, ये भी हमको नियोलिथिक चालकोलिथिक जो पीरियड रहा वहां की कंटिन्यूटी दिखाई देती है दोस्तों। इसी तरीके से अगर आप देख लें सरकोफेगस बरियल, तो सरकोफेगस बरियल्स हमको दिखाई देते हैं जो चालकोलिथिक जॉर्वे फेज है इनाम गांव, वहां पर। जो नया डेवलपमेंट है, हालांकि जो Megaliths ऑफ इंडिया या Megaliths ऑफ साउथ इंडिया की अगर हम बात कर लें तो जो मेगालिथ चेंबर्स हैं ये हमको नियोलिथिक पीरियड में दिखाई नहीं देते, जो एक अब नया डेवलपमेंट इस कल्चरल फेज 2000 BC से 600 BC के बीच में हमको डेक्कन एरिया में और साउथ इंडियन जो पार्ट इंडियन सबकॉन्टिनेंट का इसमें दिखाई देना शुरू हो जाता है। Megaliths के साथ या मेगालिथिक साइट्स के साथ तीन इंटरेस्टिंग या बेसिक टाइप के बरियल्स हैं या तीन इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, चेंबर टोम्स, अनचेम्बर टोम्स और Megaliths जो कि बरियल्स के साथ एसोसिएटेड नहीं है। अगर कोई मेगालिथ है तो कोई जरूरी नहीं है कि हर मेगालिथ के साथ बरियल भी एसोसिएटेड हो। चलिए एक एक करके डिस्कस करते हैं। जो चेंबर टॉम्स हैं उसमें एक चेंबर होगा जिसकी साइज डिफरेंट हो सकती है। उसके अलावा उसमें दो या चार वर्टिकल स्टोन्स होंगे जिससे उस चेंबर को कंस्ट्रक्ट किया जाएगा, जिसको आप कहेंगे ऑर्थोस्टैट्स, और ऊपर एक हॉरिजॉन्टल कैपस्टोन आप लगाएंगे। तो तीन या दो या चार स्टोन से आपने एक चेंबर बनाया, एक कैपस्टोन से उसको कवर कर दिया।
कई बार ये चेंबर हो सकता है अंडरग्राउंड हो, उस केस में अगर ये चेंबर अंडरग्राउंड हुआ, जमीन के ऊपर नहीं हुआ, तो इसको कहा जाएगा सिस्ट। कई बार हो सकता है ये पार्शियल अंडरग्राउंड हो, कुछ अंडरग्राउंड हो, कुछ जमीन के ऊपर हो, तो इसको, इसको कहा जाएगा डॉल्मेनॉइड सिस्ट। और अगर ये पूरी तरह ग्राउंड के ऊपर है तो ऐसे चेंबर टॉम्स को कहा जाएगा डोलमेन। जो चेंबर टॉम्स हैं इनको कई बार पोर्ट होल भी कहा जाता है। इसके अलावा जो चेंबर हैं कई बार इनको डिवाइड बीच में कर दिया जाता है वर्टिकल स्लैब से, जिनको कहा जाता है ट्रांससेप्ट्स। ये बात हो गई चेम्बर्ड बरियल्स, चेम्बर्ड टॉम्स की। जो दूसरे टाइप का एलिमेंट है या दूसरे टाइप का बेसिक मेगालिथ है वो है अनचेम्बर्ड बरियल्स। और ये जो अनचेम्बर्ड बरियल्स हैं तीन टाइप के हैं, pit burial, urn burial and sarcophagus burial. जो पिट बरियल्स हैं इसमें जो फ्यूनरी रिमेन्स है, मतलब किसी की डेथ हो जाती है उसके जो रिमेन्स बच जाते हैं उनको एक पिट में बरी कर दिया जाता है। और जो पिट बरियल्स है इसमें बड़े-बड़े लार्ज स्टोन्स के सर्कल, जिसको पिट सर्कल भी कहा जाता है, उससे मार्क किया जाता है। उसके बाद जब आपने बरियल कर दिया तो ऊपर बड़ा सा एक स्टोन जिसको आप कहेंगे केन, उससे इसको कवर कर दिया जाता है। दोस्तों जो पिट बरियल है अगर उसमें एक सिंगल लार्ज स्टैंडिंग स्लैब है उसको आप कहेंगे मैनीहिर। इसी तरीके से जो सरकोफेगस बरियल है इसमें एक टेराकोटा ट्रफ रहेगा जिसमें लेग्स भी रहेंगी, लिड भी रहेंगी, जिसमें आप फ्यूनरी रिमेन्स को डालेंगे और उस लिड को ऊपर से लगा देंगे। अर्न बरियल्स में जो फ्यूनरी रिमेन्स हैं, मतलब अंतिम संस्कार के जो भी रिमेन्स आपके पास बचे हैं, उसको आप एक लार्ज पॉट या लार्ज अर्न में बेसिकली प्लेस करेंगे और जो माउथ होगा ऐसे लार्ज पॉट और अर्न का, उसको आप स्टोन स्लैब से कवर कर देंगे। जो अर्न और सरकोफेगस बरियल्स हैं ज्यादातर मेगालिथिक बरियल्स साइट्स के साथ एसोसिएटेड है, लेकिन सारे मेगालिथिक साइट्स क्या बरियल साइट्स भी हैं? ऐसा नहीं है। कई मेगालिथिक साइट्स ऐसी हैं जहां हो सकता है बरियल के रूप में या बरियल साइट्स के रूप में उनको यूज ना किया जाता होगा दोस्तों। और इस वजह से जो मेगालिथिक साइट्स हैं उनकी different shape, different size, different structure, different arrangement हो सकता है उस वक्त जो बिलीफ सिस्टम रहा होगा, फ्यूनरी सिस्टम रहा होगा या बाकी जो कल्चरल एलिमेंट्स रहे होंगे उनका एक रिफ्लेक्शन के रूप में इसको बहुत स्ट्रॉन्ग एलिमेंट माना जा सकता है। तो जितने भी ये स्ट्रक्चर्स हैं उस वक्त के जो लोग होंगे, सिविलाइजेशनल एलिमेंट्स होंगे, उनकी लाइफ्स के, उनके बिलीफ सिस्टम्स के, और जिन लोगों ने इनको कंस्ट्रक्ट किया होगा, सोचा होगा, इमेजिन किया होगा। एंड जस्ट इमेजिन, सिर्फ इंडिया ही नहीं, सिर्फ इंडियन सब कॉन्टिनेंट ही नहीं, बल्कि वर्ल्ड में यूरोप देख लें, यूएस देख लें, हर जगह आपको इस टाइप के कंस्ट्रक्शंस, मेगालिथिक कंस्ट्रक्शंस मिलते हैं दोस्तों।
जो नियोलिथिक चालकोलिथिक फेज हैं उनके बजाय जो नियोलिथिक या मेगालिथिक बरियल्स हैं ये सेपरेट एरिया में थे, ये हाउसेस के अंदर या हाउस फ्लोर्स के अंदर ये बरियल नहीं हुआ करते थे। इसका मतलब नियोलिथिक चालकोलिथिक फेज में जो हाउस बरियल्स थे उनके बजाय अलग एरिया पे आप मेगालिथिक कंस्ट्रक्ट करके उनको बरियल साइट्स की तरह यूज करना, ऐसा लगता है कि नया सोशल कंस्ट्रक्ट, नई सोशल ऑर्गेनाइजेशन, नई सोशल सोच के बारे में, प्रोग्रेस के बारे में एक रिफ्लेक्शन के रूप में देखा जा सकता है। जो Megaliths हैं इसको आप कई डिफरेंट टाइप की फ्यूनरी प्रैक्टिसेस, चाहे एक्सटेंडेड बरियल हो, फ्रैक्शनल बरियल हो, पोस्ट एक्सकर्नेट बरियल्स हो, पोस्ट क्रिमेशन बरियल्स हो, इसके रिफ्लेक्शन के रूप में भी उस वक्त की सोसाइटी के बारे में आप सोच सकते हैं। इसके अलावा कुछ साइट्स पे हमको ग्रुप बरियल्स भी देखने को मिले हैं, मतलब बहुत सारे लोगों का एक साथ बरियल, जिनको फैमिली वॉल्ट्स भी कहा जाता है। लेकिन हमको रिपीटेड ओपनिंग और रिपीटेड क्लोजिंग के हमको बहुत ज्यादा साइंस देखने को नहीं मिले हैं when it comes to megalithic burial sites. जो ग्रेव गुड्स हैं कि जब कोई भी आप फ्यूनरी राइट्स किसी के भी करते हैं, किसी का बरियल करते हैं, तो उसके साथ वेपन्स, पॉटरी, ऑर्नामेंट्स भी बेसिकली आप रखते होंगे, इसके भी हमको एलिमेंट्स मिले हैं। तो हिस्टोरियंस का ऐसा मानना है या आर्कियोलॉजिस्ट का ऐसा मानना है या एंथ्रोपोलॉजिस्ट का ऐसा मानना है कि हो सकता है ये सारा सामान बरियल के टाइम पे डेड बॉडीज के साथ इसलिए रखा जाता होगा कि हो सकता है उस वक्त के लोग आफ्टर लाइफ, मतलब डेथ के बाद भी लाइफ है, इसमें फर्मली बिलीव करते होंगे। यह भी हो सकता है कि कुछ जो मेगालिथिक साइट्स हैं, कुछ तो बरियल साइट्स हैं, इसके अलावा हो सकता है कि बाकी बरियल साइट्स ना हो, सिर्फ जो डेड हैं, डिसीज्ड हैं, उनकी मेमोरी में उनको कंस्ट्रक्ट किया जाता रहा होगा। तो ये डिस्कशन रहा दोस्तों हमारा मेगालिथिक साइट्स या megalithic culture of the Indian subcontinent. अब हम अपने नेक्स्ट फेज की तरफ या second part of the lecture की तरफ या अगले पड़ाव की तरफ मूव करते हैं कि किस तरीके से कॉपर कल्चर या ब्रॉन्ज कल्चर, हड़प्पन कल्चर, उसके बाद का कल्चरल ट्रांजिशन जो कि ब्रॉन्ज से कॉपर की तरफ ज्यादा बढ़ा, अब बेसिकली मूव करता है आयरन की तरफ। कॉपर से आयरन की क्या जर्नी रही, जो अर्ली आयरन एज कल्चर्स रहे हमारे इंडियन सबकॉन्टिनेंट, उनके बारे में एक डिस्कशन हो जाए। अगर आप वर्ल्ड ओवर देख लें तो generally iron age copper bronze age के बाद आता है। ये जो ट्रांजिशन है कॉपर से आयरन, इसके बहुत सारे क्वेश्चंस है कि टेक्निकली ऐसा क्यों होता है कि पहले ब्रॉन्ज या पहले कॉपर फिर ब्रॉन्ज या फिर कॉपर और कॉपर के बाद ही आयरन आता है, क्योंकि जो आयरन स्मेल्टिंग है, क्या ये कॉपर स्मेल्टिंग का एक बाय प्रोडक्ट रहा होगा कि कॉपर स्मेल्टिंग में सब लोग इन्वॉल्व होंगे, फिर देखा होगा इसमें आयरन जैसा कोई मेटल निकल के आ रहा है।
या ऐसा हो सकता है कि जो स्मेल्टिंग है या वर्किंग है आयरन की, ये उस वक्त की जो टेक्निकल एक्सपर्टीज थी कॉपर स्मिथ्स की, उनकी रेंज से बाहर था, क्योंकि इसमें बहुत बड़ा एक जिजांटिक टेक्नोलॉजिकल लीप की जरूरत थी। या ऐसा भी हो सकता है कि जब कॉपर और ब्रॉन्ज आपने इतने सेंचुरीज तक यूज किया तो फिर क्या जरूरत पड़ गई आयरन टूल्स की। इन कुछ आंसर्स को हम ढूंढने की कोशिश करते हैं अपने अगले शॉर्ट डिस्कशन में। एक तो अगर आप मेटलर्जिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देख लें तो कई सारे टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट्स अटैच्ड हैं आयरन के एक्सट्रैक्शन को लेके, उसकी स्मेल्टिंग को लेके। जैसे कॉपर मेल्ट होता है रफली 1083 डिग्री सेल्सियस पे, आयरन कितने पे मेल्ट होता होगा? आयरन मेल्ट होता है 1534 डिग्री सेल्सियस। इसका मतलब आयरन को मेल्ट करने के लिए आपको कहीं ज्यादा टेम्परेचर चाहिए, और हो सकता है इसी वजह से इतनी ज्यादा टेम्परेचर को अचीव करने के लिए फर्नेसेस और जो टेक्नोलॉजी चाहिए होगी उसको आने में टाइम लगा हो। और कॉपर क्योंकि आप लोअर टेम्परेचर पे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, तो शायद इसलिए कॉपर को एक्सट्रैक्ट करना, कॉपर स्मेल्टिंग आसान रहा हो आयरन स्मेल्टिंग एक्सट्रैक्शन के बजाय। सिमिलरली जो आयरन ओर है इसमें कई सारी इंप्योरिटीज होती हैं कॉपर के कंपैरिजन में, तो क्योंकि कॉपर में कम इंप्योरिटीज हैं, कम टेम्परेचर चाहिए, तो शायद कॉपर को एक्सट्रैक्ट करना, स्मेल्ट करना और यूज करना आयरन के मुकाबले कहीं ज्यादा इजी रहा हो। तो इस वजह से हो सकता है पहले कॉपर, उसके बाद आयरन। इसके अलावा जो टेक्नोलॉजी है जिसको कार्बोराइजेशन कहा जाता है कि आप आयरन को हीट करेंगे, उसके बाद आप इसको कार्बन के साथ मिक्स करेंगे ताकि आप स्टील बना सकें, यह भी एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप था इससे पहले कि आयरन का वाइड स्प्रेड बेसिकली यूज होगा, क्योंकि steel is much tougher, stronger than iron. आपको आयरन लम्प्स के पीसेस के, आर्टिफैक्ट्स के कई सारी साइट्स पे एविडेंस मिलते हैं, चाहे वो लोथल हो, मोहनजोदारो हो, पिराक हो, अलाडीना हो, अहर हो, गुफरखाल हो। लेकिन लार्ज स्केल आयरन हमको इस ट्रांजिशन पीरियड से पहले यूटिलाइज करता हुआ नहीं दिखाई देता। कई लोगों का यह भी कहना है कि हो सकता है जो कॉपर स्मेल्टिंग फर्नेसेस हो उसको जब आप हाई टेम्परेचर पे ले जा रहे हो तो हो सकता है आयरन उसका एक एक्सीडेंटल बाय प्रोडक्ट हो, क्योंकि हो सकता है कि जब कंसिस्टेंट बेसिस पे बाय प्रोडक्ट हाई टेम्परेचर पे देखा गया हो कॉपर स्मिथ्स द्वारा, तो उनको लगा होगा कि ये नया मेटल क्या है, और उसके बाद उन्होंने उसको और एक्सप्लोर करना या टेक्नोलॉजिकल एडवांस और हायर टेम्परेचर अटेंड करके आयरन स्मेल्टिंग को टेक्नोलॉजिकली पॉपुलराइज करना शुरू किया हो। जो लार्ज स्केल यूज है आयरन का, ये टेक्निकल फाइननेस जो आयरन वर्किंग की है, ये ऐसा लगता है कि शुरुआत में एक्सीडेंटल हो सकता है, लेकिन बाद में जब इसकी यूटिलिटी समझ में आई और खासतौर से कार्बोनाइजेशन की, जिसमें आप इसको कार्बन के साथ मिक्स करके स्टील बना पाएंगे, उसके बाद इसका जो यूजेस है या इसकी जो एप्लीकेशन है वो सब कॉन्टिनेंट वाइज कहीं मेजरली एक्सपेडाइट बेसिस पे देखी गई। कॉपर ओर्स हैं, अवेलेबिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखिए कॉपर और आयरन को, आयरन को एक्सट्रैक्ट करना मुश्किल है, आयरन को स्मेल्ट करना मुश्किल है, लेकिन आयरन कॉपर के मुकाबले इंडियन सब कॉन्टिनेंट की अगर हम बात कर ले तो ज्यादा जगह अवेलेबल है, कम जगह अवेलेबल है। आयरन कॉपर के मुकाबले ज्यादा वाइडली अवेलेबल है, ज्यादा इजीली अवेलेबल है। सिर्फ टेक्नोलॉजी जैसे ही मैच्योर हुई, डेवलप हुई इस लेवल पे कि इसको अब आप कमर्शियली एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे, यूज कर पाएंगे, इमीडिएटली सिविलाइजेशन ने, कल्चरल एलिमेंट्स ने, उस वक्त के टेक्नोलॉजिस्ट ने, स्मिथ्स ने कॉपर के बजाय अब आयरन को प्रेफर करना शुरू कर दिया दोस्तों। और एग्रीकल्चर सोसाइटी जो हमारी रही उस वक्त की, उन्होंने जो आयरन इंप्लीमेंट्स हैं उनको एग्रीकल्चरल ऑपरेशंस, चाहे वो प्लॉज हों, होज हों, सिकल्स हों, इनको लार्ज स्केल इंडस्ट्रियल स्केल पे यूज करना शुरू कर दिया। तो हो सकता है कॉपर के बाय प्रोडक्ट के रूप में मच हायर टेम्परेचर पे, ज्यादा साइट्स पे अवेलेबिलिटी के कारण धीरे धीरे इस कल्चरल ट्रांजिशन फेज 2000 बीसी से 600 बीसी के बीच में आयरन का एडवेंट हुआ। और जब इसका अपटेक इंटेक बढ़ गया एग्रीकल्चर प्रोडक्शन एक्टिविटीज के लिए, इस, इस ही को कहा जाता है, शुरुआत को कहा जाता है बिगिनिंग ऑफ आयरन एज। जो आयरन ओर है प्री इंडस्ट्रियल स्मेल्टिंग के लिए जो सूटेबल हो, ये सब कॉन्टिनेंट में बहुत बड़े एरिया, छोटा नागपुर प्लेटो आप देख लीजिए, साउथ इंडिया आप देख लीजिए, वेस्ट इंडिया देख लीजिए, रफली हर जगह मिल ही जाता है। लेटर वैदिक टेक्स्ट की भी जब हमने बात की, आयास उसमें हमने वर्ड देखा जो हमको लेटर वैदिक टेक्स्ट में लगातार कई शेप्स और फॉर्म्स में दिखाई देता है। तो इन सारी एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी, लेटर वैदिक टेक्स्ट, बाकी जो एविडेंस है, कॉपर स्मेल्टिंग एटसेट्रा, इन सबको कोरिलेट करने से ऐसा लगता है कि जो हमारे इंडो गैंगेटिक डिवाइड है या अपर गंगे वैली है, यहां पे आयरन रफली किस टाइम फ्रेम में स्टार्ट यूज होना शुरू हो गया होगा, रफली 1000 से 500 BCE के बीच में। और कम से कम six different early iron using centres को आइडेंटिफाई कर लिया गया है हमारे सब कॉन्टिनेंट में। जैसे नॉर्थ वेस्ट में बलूचिस्तान, इंडो गैंगेटिक डिवाइड और upper Ganga valley, Rajasthan, eastern India, Malwa, central India, Vidarbha, Deccan में और साउथ इंडिया। मतलब ऑलमोस्ट नॉर्थ वेस्ट से लेके गैंगे वैली से लेके ईस्टर्न इंडिया से लेके डेक्कन से लेके साउथ इंडिया से लेके आयरन ऑलमोस्ट सब जगह मिलने, यूज होने लगा। ये जो सारे सिक्स मेजर सेंटर्स हैं जिसकी अभी हमने बात की, यहां पे या इन एरियाज के आसपास में आयरन ओर के मेजर रिसोर्सेज अवेलेबल रहे होंगे। उस वजह से वहां से एक्सट्रैक्ट करना, ट्रांसपोर्ट करना, स्मेल्ट करना उस वक्त के सिविलाइजेशनल लीडरशिप को या उस वक्त के लोगों को या सिविलाइजेशन एलिमेंट्स को आसान पड़ता होगा। एक बहुत बड़ी मिथ है, गलत फहमी है या शुरुआती एक थ्योरी रही कि आयरन ने क्योंकि पूरे एग्रीकल्चरल बेस को चेंज कर दिया, अब आप ज्यादा जंगल्स को क्लियर कर सकते हैं, ज्यादा प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि ये जो कॉपर से आयरन का सफर रहा इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, ये इंडियंस या मतलब इंडियन सब कॉन्टिनेंट के लोग नहीं, इनफैक्ट इंडो आर्यंस ने जब ट्रैवल किया होगा, इंडो इंडो आर्यंस ने कहां से ट्रैवल कर, किया होगा, इसका डोमिनेंट व्यू क्या है जो हमने लेक्चर नंबर 11 में आपको बताया, वो है ब्लैक सी के नॉर्थ एरिया से, उराल माउंटेन्स एटसेट्रा से। तो जब वहां से उन्होंने ट्रेवल किया तो कहीं ऐसा तो नहीं कि आयरन आयरन टेक्नोलॉजी को वो लोग इंडिया में लेकर आए होंगे। लेकिन इस अब थ्योरी को, इस मिथ को पूरी तरह डिस्कार्ड कर दिया गया है, क्योंकि बहुत क्लियर है कि अगर आप पूरे सब कॉन्टिनेंट को देख लें, आप इनफैक्ट सेंट्रल एशिया को देख लें, तो कोई ऐसा एविडेंस हमें नहीं मिला है जिससे ऐसा लगे कि जो आयरन टेक्नोलॉजी है ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में वेस्ट एशिया से आई हो, डिफ्यूज हुई हो, या इनफैक्ट वेस्ट एशिया ही क्यों हो, दुनिया में कहीं और से आई हो। तो ऐसा लगता है कि जो कॉपर से आयरन की जर्नी, जर्नी रही इंडियन सब कॉन्टिनेंट की, वो एक नेचुरल टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेशन के नेचुरल लॉ को फॉलो करते हुए दोस्तों, जो आयरन का यूज है सेंट्रल और साउथ इंडिया में, ये ऐसा लगता है कि नॉर्थ वेस्ट और गैंगे वैली के बजाय पहले शुरू हुआ हो। और जो प्रोडक्टिव सिस्टम्स हैं उसमें आयरन ऐसा लगता है पर्टिकुलरली जो हमारा सेंट्रल और साउथ इंडिया है उसमें रफली 800 बीसी के आसपास से इसको प्रोडक्टिव चीजों के लिए, एग्रीकल्चर चीजों के लिए प्रोडक्टिव सिस्टम में इसको काम में लेना शुरू कर दिया गया हो दोस्तों। अब एरिया वाइज थोड़ा देख लिया जाए आयरन के बारे में। सबसे पहले नॉर्थ वेस्ट से शुरू करते हैं। नॉर्थ वेस्ट में हमको कई टाइप के आयरन ऑब्जेक्ट्स, चाहे वेसल्स हो, जेवलिन हो, स्वॉर्ड्स हो, एरो हेड्स हो, स्पीयर हेड्स हो, हॉर्स हो, फिश हुक हो, ये सब हमको दिखाई देते हैं आयरन के बने हुए। इसके अलावा हमको केन बरियल साइट्स मिलती हैं बलूचिस्तान में, जैसे कि डंबा खो या जिवनारी में, गट्टी में, नसीराबाद में, जंगियन में, मुगल गुंडाई में, बिशाजार एटसेट्रा।
एक बेसिक कल्चरल कंटिन्यूटी जो अर्लियर चालकोलिथिक फेज से अब जो आयरन बेयरिंग लेवल्स आए हैं, ये भी हमको नॉर्थ वेस्ट में दिखाई देती हैं। जो आयरन ऑब्जेक्ट्स हैं, चाहे वो स्पीयर हेड्स हो, एरो हेड्स हो, पिन्स हो, नेल्स हो, स्पून्स हो, रिंग्स हो, फोक्स हो, एक्स हो, इन सब में वो कल्चरल कंटिन्यूटी हमको दिखाई देती है दोस्तों। इसी तरीके से अगर आप सरायकोला की बात देख लें तो आयरन जो सेकंड फेज है पीरियड थ्री, उसमें आयरन का एडवेंट दिखाई देता है। जो आर्टिफैक्ट्स हैं उसमें रिंग्स हैं, रॉड्स हैं, आयरन क्लैस्प हैं, नेकलेस हैं, ये क्लियरली नॉर्थ वेस्ट में हमको दिखाई देती हैं। साथ ही साथ रफली ऐसा लगता है कि नॉर्थ वेस्ट में 1000 बीसी के जो मेगालिथिक लेवल्स हैं गुफराखाल कश्मीर में, उन साइट पे भी हमको आयरन के एलिमेंट्स दिखाई देते हैं। अब जो इंडो गैंगेटिक डिवाइड है, अपर गंगा वैली है और यहाँ का जो पेंटेड ग्रे वेयर कल्चर है, इसका भी थोड़ा सा डिस्कशन हो ही जाए। जो पीजीडब्ल्यू साइट्स जिनको कहा जाता है या पेंटेड ग्रे वेयर साइट्स कहा जाता है, वो सिचुएटेड कहां पर है? ये सिचुएटेड है हमारी घग्गर हाकरा एरिया, भगवानपुरा, बीकानेर रीजन जो है राजस्थान का, वहां पर। लेकिन जो घग्गर हाकरा रीजन है यहां पर हमको आयरन का कोई एविडेंस नहीं मिला है। लेकिन इसके अलावा जो साइट्स हैं, जखेरा है, कौशाम्बी है, नो है राजस्थान में, वहां पर हमको आयरन मिलता है जो प्री पीजीडब्ल्यू बीआरवी लेवल्स हैं यहां पर भी। गंगा यमुना तो आपकी बात कर लें तो जो अर्लीएस्ट आयरन ऑब्जेक्ट्स हमको मिलते हैं पीजीडब्ल्यू या basically painted grey ware culture के साथ। और जो पेंटेड ग्रे वेयर कल्चर है, पीजीडब्ल्यू है, ये सबसे पहले आइडेंटिफाई किए गए अचिंतारा जो बरेली डिस्ट्रिक्ट में है 1940s में। लेकिन इसका फुल सिग्निफिकेंस समझा गया जब हस्तिनापुर को एक्सकेवेट किया गया 1954-55 में। पीजीडब्ल्यू की जो खास बात है, बहुत एक्सटेंसिव डिस्ट्रीब्यूशन है और जो हिमालयन है फुट हिल्स, वहां से एक्सटेंड करता हुआ मालवा प्लेटो है सेंट्रल इंडिया में, इसके अलावा भावलपुर रीजन है पाकिस्तान में, कौशाम्बी, इलाहाबाद एटसेट्रा यहां तक एक्सटेंडेड है। तो मेजर एक्सपेंस हिमालयन फुटहिल से मालवा, यहां पर इलाहाबाद एटसेट्रा एटसेट्रा, बहुत मेजर एक्सपेंस को कवर करता है पीजीडब्ल्यू या पेंटेड ग्रे वेयर कल्चर। इसके अलावा प्लेन्स के अलावा अगर आप बात कर लें तो बहुत सारी साइट्स जैसे कि काशीपुर, थापली, पुरोला जो कि कुमाऊं और गढ़वाल के हिली रीजन्स में है, वहां पर भी देखने को मिलती हैं। इसके अलावा पीजीडब्ल्यू के कुछ स्पोरेडिक साइट्स हमको मिलते हैं बिहार के वैशाली में, उज्जैन, मध्य प्रदेश एटसेट्रा में। जो मेन कॉन्सेंट्रेशन साइट्स हैं पीजीडब्ल्यू या पेंटेड ग्रे वेयर साइट्स हैं, वो हमको मिलती हैं Indo Gangetic divide, Sutlej basin और अपर गंगा प्लेन्स। अगर आप इसकी डेटिंग करें तो रफली 1100 BCE से 500 बीसी के आसपास पेंटेड ग्रे वेयर को आप डेट कर सकते हैं।
साइट्स हैं नॉर्थ वेस्ट, ऐसा लगता है वो जो गैंगे वैली की साइट्स हैं पीजीडब्ल्यू उनसे पुरानी है। तो इसका मतलब इसका बहुत वाइड ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन हुआ, बहुत लंबी क्रोनोलॉजिकल रेंज हुई, और क्योंकि इतने वाइड ज्योग्राफिकल एरिया में डिस्ट्रीब्यूटेड है तो जाहिर सी बात है कि हर जगह के अपने कुछ ना कुछ वेरिएशंस इसमें रहे ही होंगे। Archaeological sequence point of view से देखें तो जो पीजीडब्ल्यू फेज है, पेंटेड ग्रे वेयर फेज है, इसके बाद कौन सा फेज आया होगा? एनबीपीडब्ल्यू, मतलब northern black polished ware phase, जो रफली जाता है 700 BCE के आसपास में। और एक इसकी इंपॉर्टेंट साइट कौन सी है एनबीपीडब्ल्यू या northern black polished ware phase की, वो है श्रृंगावेरुपुरा। और ये जो पीजीडब्ल्यू साइट्स हैं ये कई बार हमको प्रोटो अर्बन फेज का इंडिकेशन भी देते हैं दोस्तों। स्ट्रक्चरल रिमेन्स अगर आप देख लें पीजीडब्ल्यू साइट्स के लेवल्स के स्ट्रक्चर्स के, सो ज्यादातर वहां पे जो घर हैं वो वाटल और दुआब और मड हट्स हैं। इसके अलावा अनबेक्ड ब्रिक्स हमको मिलती हैं हस्तिनापुर में, कई सारी लार्ज अमाउंट्स में बेक्ड ब्रिक्स मिलती हैं जो ऐसा लगता है हो सकता है रिचुअलिस्टिक पर्पसेस, रिलीजियस पर्पसेस के लिए यूज की जाती हो जखेरा में। इसी तरीके से भगवानपुरा की अगर हम बात देख लें तो वहां पे हमको एक लार्ज 13 हाउस का बेक्ड ब्रिक्स का एक हाउस मिला है, लेकिन क्लियर नहीं है कि ये पीजीडब्ल्यू के दौरान बनाया गया है या लेट हड़प्पन फेज के दौरान बनाया गया है दोस्तों। इसके अलावा जो पीजीडब्ल्यू साइट्स हैं ये किस टाइप का सब्सिस्टेंस लेवल होगा, कल्टीवेशन ऑफ राइस हो, व्हीट हो, बार्ले हो, उसको इंडिकेट करते हैं। और ये साइट्स ऐसा लगता है कि पर ईयर कम से कम दो क्रॉप्स ग्रो करते होंगे। इरिगेशन फैसिलिटीज का कोई इंडिकेशन नहीं है, लेकिन जो हैबिटेशनल एरियाज हैं जहां लोग रहते हैं, पर्टिकुलरली जैसे अतरंजी खेरा, वहां पर कच्चा वेल्स हमको कई दिखाई देते हैं। तो हो सकता है कि कच्चे वेल्स के थ्रू कुछ लिमिटेड स्केल पर इरिगेशन की जाती रही होगी। एनिमल हस्बेंड्री भी क्लियरली दिखाई देती है। लार्ज अमाउंट्स ऑफ बोन्स, चाहे कैटल हो, शीप हो, पिग्स हो या फिश बोन्स हो, फिश हुक्स हो, हॉर्स बोन्स हो, हस्तिनापुर में हमको क्लियरली पीजीडब्ल्यू लेवल्स पे दिखाई देते हैं दोस्तों। ज्यादातर जो आर्टिफैक्ट्स है पीजीडब्ल्यू लेवल पे, ऐसा लगता है या तो हंटिंग से कनेक्टेड हैं या वार या लड़ाई से कनेक्टेड हैं दोस्तों। अब सोच के देखिए, arrow heads, spear heads, blades, daggers, lances, या तो मोस्टली आप हंटिंग में यूज लेंगे या फिर वॉर्स कॉन्फ्लिक्ट्स में यूज लेंगे। इसके अलावा बहुत सारे clamps, sockets, rods, rings, pins, chisels, adage, borers, scrapers, carpentry के बहुत सारे और टूल्स और आर्टिफैक्ट्स हमको यहां पर दिखाई देते हैं। इसके अलावा जो पीजीडब्ल्यू है इसमें आयरन इंप्लीमेंट्स भी हमको जो एग्रीकल्चर में यूज होते होंगे पीजीडब्ल्यू लेवल्स पे दिखाई देना शुरू हो जाते हैं, चाहे वो सिकल हो, प्लॉशेयर हो, हो हो। इसका मतलब आयरन इंडस्ट्री ऐसी साइट्स पीडब्ल्यूडी लेवल, चाहे अतरंजी खेरा हो, यहां पर वेल डेवलप्ड तरीके से एस्टैब्लिश होना शुरू हो गई। रॉट आयरन और उसके बाद कार्बोराइज्ड रॉट आयरन जो कि स्टील में कन्वर्जन के लिए इंपॉर्टेंट स्टेप था, उसके भी एविडेंसेस देखना शुरू हो जाते हैं दोस्तों। अच्छा, तो ये डिस्कशन हो गया कि किस तरीके से कॉपर से आयरन, पीजीडब्ल्यू लेवल के साथ आयरन कैसे एसोसिएटेड होता हुआ देखा गया, एग्रीकल्चर प्रोडक्टिव एक्टिविटीज में इंडस्ट्रियल लेवल पे आयरन कैसे इंट्रोड्यूस हुआ होगा। अब एक शॉर्ट डिस्कशन हो जाए आज के लेक्चर को कंक्लूड करने से पहले कि जब आयरन कॉपर के बाद इंडियन सबकॉन्टिनेंट में इंट्रोड्यूस हुआ तो इस टेक्नोलॉजी का क्या इंपैक्ट रहा होगा। और ऑब्वियस सी बात है, कोई भी नई टेक्नोलॉजी आती है तो उसकी बिगिनिंग, उसकी मैच्योरिटी और उसका सिग्निफिकेंट इंपैक्ट जब तक हमको दिखाई देता है उसमें टाइम लैग एक बहुत नेचुरल चीज है। स्मॉल क्वांटिटीज आयरन की हमको सेकंड मिलेनियम BCE से ही दिखना शुरू हो जाती हैं, लेकिन इसका जो प्रेवलेंट यूज है, इंडस्ट्रियल स्केल यूज जिसको आप कह सकते हैं, प्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी के रूप में इसका डेवलपमेंट आप कह सकते हो, वो रफली पूरे सब कॉन्टिनेंट में 1000 से 800 बीसी के आसपास दिखाई देता है। और 800 बीसी से 500 बीसी का जो पीरियड रहा, इसमें ऐसा लगता है कि वर्चुअली सब कॉन्टिनेंट के हर पार्ट में कोने कोने में आयरन टेक्नोलॉजी ऑलरेडी स्प्रेड कर चुकी थी। और तब ऐसा लगता है कि रियल टर्म्स में इंडियन सब कॉन्टिनेंट ने आयरन एज को एंटर किया होगा। लेकिन कुछ पॉकेट्स ऐसे भी रहे होंगे जिसमें हो सकता है 800 बीसी, 500 बीसी के बाद ही आयरन आया होगा, लेकिन ऐसे पॉकेट्स, ऐसे एरियाज पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में बहुत कम दिखाई देते हैं। एक डिबेट, किस टेक्नोलॉजी का क्या इंपैक्ट रहा होगा, ये कई डिकेड्स पुरानी है। कई लोगों का कहना है कि शायद इस टेक्नोलॉजी ने ही एग्रीकल्चर को पूरी तरह चेंज कर दिया होगा फॉर गुड। कई लोग शायद उस थ्योरी से इतने अग्री नहीं करते। ये जो डिबेट है ये पार्टली एमिनेट होती है एक बड़ा क्वेश्चन कि सिर्फ आयरन टेक्नोलॉजी नहीं, कोई भी टेक्नोलॉजी हो, उसका रियली कितना मेजर इंपैक्ट हो सकता है सोसाइटी पे, पॉलिटिक्स पे, इकोनॉमी पे या ओवरऑल हिस्ट्री पे। कई लोगों का कहना है कि टेक्नोलॉजी ड्राइव करता है बाकी एलिमेंट्स को, और कई लोगों का यह मानना है कि शायद बाकी एलिमेंट्स टेक्नोलॉजी को ज्यादा ड्राइव करते होंगे। समझने की कोशिश करते हैं कि अगर आप पुरानी थ्योरी हाइपोथेसिस देख लें तो उस वक्त जो हाइपोथेसिस थी, थ्योरी थी, उसका कोई हिस्टोरिकल आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं था। जैसे डीडी कोशाम्बी, उन्होंने सजेस्ट किया कि जब इंडो आर्यंस ने ईस्टर्न मूव करना शुरू किया, इंडियन सबकॉन्टिनेंट को एंटर करना शुरू किया और साउथ बिहार एटसेट्रा तक पहुंच गए, तब उनके थ्रू आयरन टेक्नोलॉजी ने इंडिया में एडवेंट किया होगा। और उन्होंने रफली जो बिहार छोटा नागपुर प्लेटो एरिया में आयरन रिसोर्सेज हैं उस पर डोमिनेंस मोनोपोली स्टैब्लिश कर दी होगी। और इसी वजह से इस एरिया में, बिहार के एरिया में जो हमारा पहला किंगडम रहा जिसको Magadha empire, Mauryan empire etcetera जो बाद में आए, यहीं से शुरुआत या उनकी उत्पत्ति हुई होगी। लेकिन आज इस हाइपोथेसिस को पूरी तरह डिस्कार्ड कर दिया गया है, क्योंकि आयरन सिर्फ बिहार में ही कंफाइंड नहीं था, आयरन डेक्कन में भी था, आयरन साउथ में भी था, आयरन कुछ वेस्टर्न पॉकेट्स में भी था। जैसे एक घोष की बात देख लें या निहारंजन रे की बात देख लें, उन्होंने आर्ग्यू किया कि जो गंगे वैली के आसपास फॉरेस्ट हैं, जिसमें डीडी कौशाम्बी का कहना था कि आयरन आने की वजह से लार्ज स्केल फॉरेस्ट को कट किया गया, उनको फार्मिंग के लिए यूज किया गया, कि जो गंगा वैली के फॉरेस्ट हैं इसको सिर्फ कट करने की क्या जरूरत है, क्योंकि आयरन इंप्लीमेंट्स उस वक्त के अगर आप देखेंगे शायद इतने स्ट्रांग नहीं होंगे, इनफैक्ट आज के इतने स्ट्रांग नहीं है कि अगर आप मैनुअली फॉरेस्ट को कट करने लग जाएं तो जो गंगे वैली के इतने थिक फॉरेस्ट हैं उसको आप कई सेंचुरीज तक कट कर पाएंगे। और कट करने की क्या जरूरत है, क्यों ना आप उसको पूरे को बर्न कर सकें। और इनमें से कोई भी चीज आर्कियोलॉजिकल डेटा सपोर्ट नहीं करता। जो आर्कियोलॉजिकल डेटा है वो सपोर्ट करता है कि आयरन टेक्नोलॉजी का जो डिफ्यूजन रहा, एडवेंट रहा, प्रोग्रेस रही, इंपैक्ट रही, वो रैपिड सडन ड्रामेटिक नहीं, लेकिन ग्रेजुअल नेचुरल प्रोग्रेशन से ही रही। इसका मतलब आयरन टेक्नोलॉजी का अपटेक बढ़ता गया, उसी के हिसाब से जो सोशो पॉलिटिकल फैक्टर्स थे वो अपने आप को एडजस्ट करते गए, साथ ही साथ उन्होंने आयरन टेक्नोलॉजी के अपटेक, उसका एक्सपेंशन, उसका introduction in different spheres of life including economy, उसको भी डिक्टेट करना शुरू किया। तो हिस्टोरिकल ट्रांसफॉर्मेशन अगर आप देख लें गैंगे वैली का, तो रफली फर्स्ट मिलेनियम बीसी के आसपास हुआ, रफली 1000 बीसी के आसपास हुआ। इसी तरीके से अगर आप मक्खनलाल की थ्योरी आइडिया को देख लें तो उन्होंने कहा कि जो लार्ज स्केल फॉरेस्ट क्लियरेंस हुआ, जिसको डीडी कोशाम्बी और बाकी हिस्टोरियंस ने कहा कि जिसकी वजह से लार्ज जब जंगल काटे गए, उनको फील्ड्स में कन्वर्ट किया गया, लार्ज एग्रीकल्चर सरप्लस डेवलप हुआ, जिससे नए किंगडम्स डेवलप हुए। तो अगर आप देख लें तो अगर गंगा प्लेन्स की अगर हम बात देख लें तो गंगा प्लेन्स सिक्सटीन सेवनटीन सेंचुरी, मतलब रफली ब्रिटिश के आने से पहले तक बहुत ही थिकली फॉरेस्टेड एरियाज रहे हैं। तो एक तरफ तो हम कहते हैं कि रफली 1000 बीसी के आसपास ही आयरन आने की वजह से लार्ज स्केल जंगल कटिंग हुई, फॉरेस्ट क्लियरेंस हुआ एग्रीकल्चर को सरप्लस बढ़ाने के लिए, तो सेवनटीन सेंचुरी तक फिर ये पूरा एरिया थिकली फॉरेस्टेड कैसे रहा?
रियल टर्म्स में अगर आप देख लें, सच्चाई ये है कि जब ब्रिटिश कॉलोनियल मास्टर्स आए, उन्होंने ट्रेन्स के थ्रू, नई टेक्नोलॉजी के थ्रू, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के थ्रू 16, 17, 18, 19 सेंचुरी में जो गंगा वैली फॉरेस्ट हैं बेसिकली, इनको तब लार्ज स्केल इनका डिफॉरेस्टेशन क्लियरेंस करना शुरू किया। उससे पहले तो ज्यादातर फॉरेस्ट एरिया हमारा इंटैक्ट रहा। इसका मतलब जो थ्योरी है कि आयरन टेक्नोलॉजी ने फॉरेस्ट को कट किया, एग्रीकल्चर सरप्लस एकदम से बढ़ गया, उसकी वजह से सेकंड अर्बनाइजेशन शुरू हो गया, किंगडम स्टैब्लिश हो गए, जिसकी वजह से नए रिलीजन्स आ गए, ये अब एक्सेप्टेबल नहीं है। ना ही एक्सेप्टेबल है कि आयरन टेक्नोलॉजी को बाकी कोई बाहर से इंडियन सब कॉन्टिनेंट में लेके आया। थ्योरी यह है कि जैसे बाकी एरियाज में आयरन ने धीरे धीरे ग्रेजुअली अपटेक बढ़ाया, नई टेक्नोलॉजी डेवलप हुई, हायर टेम्परेचर पे उस वक्त के स्मिथ्स ने नई फर्नेचर्स को डेवलप किया, आयरन स्टार्ट हुआ, एडवांटेज की वजह से उसका अपटेक बढ़ा, सोशल पॉलिटिकल फैक्टर्स ने आयरन के अपटेक को इन्फ्लुएंस किया, आयरन टेक्नोलॉजी ने सोशल इकोनॉमिक कल्चरल फैक्टर्स को भी उतना ही रिवर्स में इंपैक्ट किया होगा दोस्तों। तो दोस्तों ये हमारा last part of today's lecture रहा कि आयरन टेक्नोलॉजी कैसे कॉपर टेक्नोलॉजी के बाद इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आई, क्या थ्योरीज हैं उसके इन्वेंशन या इंट्रोडक्शन के बारे में, क्या थ्योरीज हैं कि इसका क्या इंपैक्ट रहा होगा। अब हम सिर्फ एक शॉर्ट डिस्कशन करेंगे कि आज के लेक्चर का पूरा कंक्लूजन क्या है, कि जो लिटरेचर है, जो आर्कियोलॉजी है, इन्होंने क्लियरली 2000 BC से 600 BCE तक क्या कल्चरल ट्रांजिशंस रहे, चाहे इंडो आर्यन इन्वेजन की थ्योरी हो, चाहे वैदिक पीरियड हो, लेटर वैदिक पीरियड हो, चाहे बाकी सारे एलिमेंट्स हमने देखे, Jorwe Culture हो, मालवा कल्चर हो, अहर कल्चर हो, ओकर पोट्री ग्रे कल्चर हो, पीडब्ल्यूजी कल्चर हो, एटसेट्रा एटसेट्रा, आयरन का इंट्रोडक्शन हो, कॉपर का जाना हो, ये एक बहुत बड़ा मोज़ेक है। बहुत सारे वेरिएशंस हैं, डिफरेंट टाइम फ्रेम्स हैं, डिफरेंट फैक्टर्स हो सकते हैं। और इन रफली 14 सेंचुरीज में अगर आप देखें तो सब कॉन्टिनेंट के अलग अलग पार्ट्स ने अलग अलग तरीके से ट्रांजिशन किया चालकोलिथिक फेज से आयरन एज की तरफ। हिस्टोरियंस ने वैदिक टेक्स्ट को यूटिलाइज किया कि जो ब्रॉड पैटर्न्स रहे होंगे हिस्टोरिकल चेंज के, खासतौर से नॉर्थ वेस्ट से स्टार्ट होते हुए अपर गंगा वैली तक, उसको डिस्क्राइब करने के लिए। जो आर्कियोलॉजिकल है या आर्कियोलॉजिकल फैक्ट्स हैं, आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स हैं, इन्होंने जो रोजमर्रा की जिंदगी है, एवरीडे लाइफ के जो एलिमेंट्स हैं, उनको डिफाइन करने की कोशिश की। बहुत सारे एविडेंस हैं जो हमको सेटलमेंट्स के थ्रू, बहुत सारे एलिमेंट हैं जो हमको एग्रीकल्चरल फौना जो रेमिनेंट्स है उनके थ्रू बहुत सारे एलिमेंट्स हैं जो हमको डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, उनकी बोन्स, कैसे टूल्स यूज होते थे, उसके थ्रू हम लोगों ने उनकी रोजमर्रा डेली लाइफ में वो क्या करते होंगे उसको ब्रॉडली डिफाइन करने की कोशिश की। इसके अलावा हमको two tiered hierarchy of settlements मिलते हैं, अलग अलग क्राफ्ट्स, ब्रॉन्ज हो, कॉपर हो, आयरन हो। इसका मतलब बहुत सारे elements were playing their part in defining the technological, social, economic complex of the Indian subcontinent. तो दोस्तों ये रहा हमारा लेक्चर नंबर 12, जो हमारा लेक्चर नंबर 11 से कंटिन्यू हुआ और क्लोज आउट करता है हमारा रफली 600 BCE पर। अब शुरुआत होगी हिस्ट्री, हिस्ट्री राजाओं की, हिस्ट्री किंगडम्स की, हिस्ट्री एम्पायर्स की, हिस्ट्री इन्वेजन्स की, हिस्ट्री रिलीजन की, हिस्ट्री बुद्धिज्म की, जैनिज्म की, हिंदुइज्म की। So stay tuned for our next set of videos. Until then, जय हिंद, जय भारत।